Good morning friends, welcome to Jharkhand Pariksha. मैं उमा शंकर और ये जो Lecture है झारखंड के क्षेत्रीय राजवंश, इसको हम लोगों ने दो पार्ट में कंप्लीट किया था, है ना। लेकिन ये जो है एक कंबाइंड रूप से आपको प्रोवाइड करवाया जा रहा है, एक ही Lecture में पूरा झारखंड का क्षेत्रीय राजवंश कंप्लीट किया जा रहा है। और इसका जो भी PDF है, आप ये PDF देखेंगे, ये जो मैंने लिखा है ये रिवीजन के लिए काफ़ी है, रिवीजन के लिए काफ़ी है। और ये PDF आपको दे दिया जाएगा टेलीग्राम से, जो है आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, थोड़ा ये स्लो हो गया, कोई बात नहीं। ये पूरा जो है 80-100 पेज का PDF है, टेलीग्राम में दे दिया जाएगा, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो झारखंड में जितने भी क्षेत्रीय राजवंश रहे हैं उन सभी को हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं। ऐसा नहीं कि इसके पहले दो Lecture कंप्लीट हो चुका है तो अब शॉर्टकट में हम लोग निकले-, निकलेंगे, डिटेल में होगा। और एक कंबाइंड रूप से एक Lecture में आपको ये मिल रहा है ताकि फ्यूचर में आप इसको रिवाइज कर सकें। और ये जो कंटेंट आपको दिया जा रहा है JPSC मेंस के लिए भी ये काम आएगा। ओके, तो इसमें पीटी मेंस दोनों के सिलेबस को, दोनों के क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हुए इस नोट्स को तैयार किया गया है। ओके, आप इसको समझिए, मुझे नहीं लगता है कि आपको ये समझ में नहीं आएगा, बिल्कुल समझ में आएगा। आप बस ध्यान से सुनते चलिए और इस चीज़ की चिंता मत करिए कि आपको याद हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो ये आप देख लीजिए कि जो हम लोगों को पढ़ना होता है रीजनल डायनेस्टी झारखंड का, उसमें मुंडा, मुंडा के बाद नागवंश आता है। ओके, फिर चेरो, सिंहवंश, मानभूम, हजारीबाग। अब इसमें ये आपको नहीं समझना है कि नागवंश के बाद चेरो आएगा, चेरो के बाद सिंहवंश आएगा, ऐसा नहीं है। नागवंश के समय ही चेरो आता है, नागवंश के समय ही सिंहवंश आता है। ये दोनों जो है इसी के अंदर काम करता है। और बाद में जो है ये चेरो का तो खैर, अ, रक्सेल वाला एरिया रहता है, मतलब पलामू वाला एरिया। सिंहवंश, सिंहवंश जो आता है रा-, राजस्थान के क्षेत्र से, तो ये नागवंश के अंतर्गत ही काम करता है। ओके, उसी तरह से हजारीबाग का जो रामगढ़ है, तो रामगढ़ में बागदेव और सिंहदेव दो भाई थे, वो लोग नागवंश के अंतर्गत ही काम करते हैं, बाद में रामगढ़ की स्थापना करते हैं। खड़गडीहा में, अ, साउथ इंडिया से एक व्यक्ति आता है हंसराज, तो ये सभी जो है इसी के समय का है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इसके बाद, इसके बाद ऐसा नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले किसी जनजाति ने अगर राजवंश की स्थापना की है तो वो मुंडा है। ओके, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं पहले मुंडा से, ठीक है। देखिए, मुंडा राजवंश को पढ़ने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि जो भी बताया जा रहा है, जो भी आप सुनने वाले हैं, जो भी पढ़ने वाले हैं, उसका सोर्स क्या है। तो उसका जो सोर्स है वो लोकगीत है। लोकगीत है क्योंकि रिटर्न साक्ष्य झारखंड की हिस्ट्री के लिए ज़्यादा है नहीं, एंशिएंट हिस्ट्री के लिए रिटर्न साक्ष्य ज़्यादा नहीं है, तो लोकगीत है। तो एक लोकगीत के अनुसार ये माना गया है, ये जाना गया है कि पृथ्वी का सृजन जो है सिंह बोंगा के द्वारा किया गया है। सिंह बोंगा ने क्या किया, जब पृथ्वी जलमग्न था तो उभयचर जीवों का सृजन किया, जैसे कि कछुआ हो गया, केकड़ा हो गया, जोंक हो गया, है ना। अब उन जीवों के द्वारा क्या किया गया, जो जलमग्न पृथ्वी है समुद्र से मिट्टी को बाहर लाया गया, ओके, समुद्र से मिट्टी को लाकर जो है जमीन बनाया गया। और फिर कुछ समय के बाद जो है एक पक्षी से लटकुम हड़म और लटकुम बुढ़िया का सृजन हुआ। ये जो दोनों हैं ये मुंडा के आदि माता पिता कहे जाते हैं और इन्हीं को होड़ो होड़ोको के नाम से जाना जाता है। आपने मुंडा जनजाति में पढ़ा होगा कि जो मुंडा जनजाति है खुद को क्या बोलते हैं, होड़ोको बोलते हैं, ओके। और इनकी जो भाषा है वो होड़ो जगर कहलाता है। तो ये वही है होड़ो और होड़ोको, ओके। तो ये होता है। अब बहुत समय के बाद, है ना, बहुत समय के बाद क्या होता है कि इन्हीं के वंश में, अभी जो मैंने कहा लटकुम हड़म और लटकुम बुढ़िया, इन्हीं के वंश में एक व्यक्ति आता जिसका नाम है रिसा मुंडा। तो रिसा मुंडा झारखंड के क्षेत्र में नहीं है स्टार्टिंग में, ये आजमगढ़ से होते हुए रोहतासगढ़ पहुंचता है। रोहतासगढ़ में ये जो है डेरा डालना चाहता है, लेकिन यहाँ पर पहले से ही खरवार जनजाति के लोग मौजूद रहते हैं और इनसे इनका युद्ध होता है। जब इनसे इनकी सामना होती है, युद्ध होता है, तो जो रिसा मुंडा के लोग हैं, जो रिसा मुंडा है, ये हार जाते हैं। अब रोहतासगढ़ छोड़ के जाना है, तो एक समय की बात है जब रिसा मुंडा सो रहा था तो सपने में सिंगबोंगा आते हैं और इनको दक्षिण की ओर जाने के लिए निर्देश दिया जाता है। दक्षिण की ओर जाने का मतलब है रोहतासगढ़ ये बिहार वाला क्षेत्र हो गया, दक्षिण की ओर जाने का मतलब झारखंड की ओर जाने का निर्देश दिया जा रहा है, ओके। तो ये जो झारखंड के लिए जो शब्द यूज किया गया था वो सुनहरे देश जैसा शब्द यूज किया गया था। इसको बोला गया था सोना लोकेन दिसुम, सुनहरे देश की ओर तुम्हें जाना है, दक्षिण की ओर जाना है। तो रिसा मुंडा अपने ग्रुप के साथ जो है ये आगे बढ़ता है और जब इन्हें महसूस होता है कि यहाँ कोई खतरा नहीं है, कहाँ कोई खतरा नहीं है, झारखंड के क्षेत्र में, तो ये फिर जो है रहना स्टार्ट करता है, ओके। अब यहाँ पर जब ये रहना स्टार्ट करता है, ये जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है, तो ये जो घटना है ये एस सी रॉय, जो शरद चंद्र रॉय हैं, उनके अनुसार 600 ईसा पूर्व की घटना है। 600 ईसा पूर्व के आसपास रिसा मुंडा जो है अपने साथियों के साथ झारखंड में प्रवेश करते हैं। जब ये झारखंड में प्रवेश करते हैं तो ऐसा नहीं कि ये पहले हैं, इनके पहले असुरों का यहाँ पर आगमन हो चुका है। असुर यहाँ पर पहले से रह रहे हैं और अच्छा खासा जीवन व्यतीत कर रहे हैं। इनका अपना लौह उद्योग है, है ना, इनका जो है अपना लौह उद्योग है। जब स्टार्टिंग में मुंडा जनजाति के लोग पहुंचते हैं तो दोनों में आ, काफी अच्छा बनता है, दोनों साथ में रहते हैं। लेकिन समय के साथ साथ चूंकि ये ऐसी जगह से आए हैं जहां पर इन्होंने खेती की है, अपना क्षेत्र ये बांट कर रह रहे थे, तो शासन का कहीं ना कहीं इनमें जो है गुण है। तो ये चाहता है कि यहाँ भी जमीन जो है मेरे अधीन रहे, शासन मेरे अधीन रहे, और फिर असुरों को जो है किसी तरह से, असुरों पर किसी तरह से ये हावी होते हैं, दोनों में संघर्ष होता है और असुरों को हटा दिया जाता है। फिर जो मुंडा जनजाति के लोग हैं वो शासन की जो राजवंश की स्थापना होती है वो की जाती है। ओके, तो यहाँ पर असुरों को हराते हैं और फिर ये शासन स्टार्ट करते हैं। अब जो लीडर है वो कौन है? वो रिसा मुंडा है। जो लीडर है ये कौन है? रिसा मुंडा है। तो रिसा मुंडा राजा नहीं बनता है, राजा कौन बनता, कौन बनता है? रिसा मुंडा के गाइडेंस पर जो राजा बनता है वो है सूतिया पहान। ओके, ये पहला राजा है मुंडा राजवंश का। और ये जो राजा बनता है, अब नए राजवंश की स्थापना हो रही है, तो उस क्षेत्र का जो नाम रखा जाता है, उस क्षेत्र का नाम रखा जाता है सूतिया नागखंड। ओके, तो सूतिया पाहन ये पहला मुंडा राजा है और जो पहला मुंडा क्षेत्र है वह है सूतिया नागखंड। अब इसको अच्छे से गवर्न करने के लिए अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया जाता है। तो इसको जो है सात गढ़ में, सात पार्ट में जो है डिवाइड किया जाता है। फिर आगे चलकर ये जो सात गढ़ है इसको इक्कीस परगना में डिवाइड किया जाता है। ओके, यहाँ देखिए ये जो सात गढ़ है सूतिया नागखंड को जो डिवाइड किया जाता है, ये लोहागढ़ है, हजारीबाग है, पालुनगढ़, मानगढ़, सिंहगढ़, केसलगढ़, सरगुजगढ़। तो लोहागढ़ ये आपका लोहरदगा वाला क्षेत्र हो गया, ये पलामू वाला क्षेत्र हो गया, मानभूम हो गया, सिंहवंश का क्षेत्र हो गया। ओके, ये सिमडेगा, कुछ गुमला का क्षेत्र हो गया। ओके, ये छत्तीसगढ़ का क्षेत्र हो गया। तो इस तरह से सात गढ़ में इसको डिवाइड किया जाता है और इक्कीस परगना में फर्दर इसको जो है अलग-अलग पार्ट में बांटा जाता है। ये जो घटना की बात हो रही है ये 600 ईसा पूर्व के आसपास की घटना है। ओके, इस तरह से ये चलता रहता है, अलग-अलग राजा बनते हैं। अब समय आता है नए राजा की। तो एक समय की बात है जब राजा था मदरा मुंडा। तो मदरा मुंडा के समय क्या होता है, एक तो इनका जो राजा, इनका राजा बनने का जो प्रक्रिया है ये काफी ज्यादा जटिल है, काफी ज्यादा जटिल है, एक ये रीजन है। और अब क्या है कि अलग-अलग जनजाति के लोग आ चुके हैं, तो उरांव जनजाति से ये परेशान थे। ठीक है, अभी मैं, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं अभी आपको पता चलेगा। ठीक है, इसका क्या रीजन है देखिए।
मदरा मुंडा जो है ये लास्ट राजा है, इसके बाद नागवंश की स्थापना होती है। तो नागवंश की स्थापना कैसे होती है इसी चीज को समझना है। ओके, इसी चीज को समझना है। मदरा मुंडा के बाद जो राजा बनते हैं, मतलब इनके जो उत्तराधिकारी हैं वो फनी मुकुट राय हैं। ओके, अब इनके बाद नागवंश की स्थापना क्यों हो जाती है? चल तो रहा था मुंडा राजवंश, फिर नागवंश की स्थापना कैसे होती है? तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर स्टोरी जानना होगा। महाभारत के समय की घटना है। महाभारत के समय की घटना कहने का मतलब है 700-800 ईसा पूर्व की घटना है। ओके, महाभारत रियली में हुआ है। ओके, तो परीक्षित को जो है नाग जनजाति के लोगों ने मार डाला था। बाद में परीक्षित के जो वंशज आए वो चुन चुन कर नागों को मारना शुरू करते हैं। उसी में से, नाग में से ही एक व्यक्ति जिनका नाम है परीक्षित, किसी तरह से जान बचाकर बनारस के क्षेत्र में चला जाता है। इस व्यक्ति का नाम क्या है? इस व्यक्ति का नाम है पुंडरीक नाग। ओके, तो जब बनारस के क्षेत्र में ये जाता है, वहां पर आ, किसी ब्राह्मण के घर में आ, रहता है और वहीं पर ब्राह्मण के घर में एक कन्या, ब्राह्मण कन्या पार्वती से विवाह करता है। ओके, जब ये गर्भवती होती है तो ये दोनों पुंडरीक नाग और पार्वती ये दक्षिण भारत की ओर जाते हैं। दक्षिण भारत की ओर जाते हैं तो ये झारखंड के क्षेत्र से होते हुए जाते हैं। ओके, झारखंड के क्षेत्र से होते हुए जाते हैं, बीच में आता है, बीच में आता है सुतियांबे। ओके, सुतियांबे में क्या होता है, पार्वती का गर्भपात स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, एक मिनट। ओके, तो मैंने कहा, यहां मैं चेक कर लेता हूं जरा। ठीक है, मैंने कहा कि जब पार्वती और पुंडरीक नाग ये दक्षिण भारत की ओर जा रहे थे तो बीच में ही सुतियांबे के क्षेत्र में ही पार्वती का गर्भपात स्टार्ट हो जाता है, एक बच्चे का जन्म होता है। अब कुछ ऐसा संजोग बनता है कि पार्वती और पुंडरीक नाग की मृत्यु हो जाती है। उस समय इस क्षेत्र का राजा कौन है? इस क्षेत्र का जो राजा है ये है मदरा मुंडा। मंदरा मुंड, मदरा मुंडा को जब ये पता चलता है, इनका कोई बेटा नहीं था। ओके, जब इनको पता चलता है कि ऐसी ऐसी घटना हुई है, एक बच्चे का जन्म हुआ है और इनके माता पिता की मृत्यु हो गई है, तो मदरा मुंडा क्या करते हैं, इस बच्चे को गोद ले लेते हैं। अब गोद मतलब वो इनको जो है अपना उत्तराधिकारी बनाने के लिए गोद ले लेते हैं। ओके, तो जो लास्ट राजा था वो मदरा मुंडा था और ये जो बच्चे को गोद लिया जा रहा है यही आगे चलकर नागवंश की स्थापना करता है। क्या नाम है इस बच्चे का? इस बच्चे का नाम है फनी मुकुट राय। ओके, फनी मुकुट राय। ठीक है, तो अब क्या हुआ कि इनका समय आ गया मदरा मुंडा का। अब ये जो है फनी मुकुट राय भी शासन संभालने लायक हो गया है। तो पूरी तरह से मदरा मुंडा जो मुंडा राजवंश है, मुंडा वंश के जो भागदौड़ है, मतलब इनका जो शासन है, ये फनी मुकुट राय के हाथ में देकर ये चले जाते हैं। अब फनी मुकुट राय जब राजा बनते हैं तो ये मुंडा वंश को आगे नहीं बढ़ाते हैं, चूंकि ये नाग जनजाति के हैं तो ये क्या करते हैं, ये नागवंश की स्थापना करते हैं, नए वंश की स्थापना करते हैं, नागवंश। ओके, तो ये बहुत ही ज्यादा डिटेल में पढ़ना है हमें, बहुत ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चंस इससे पूछे जाते हैं। ओके, तो फनी मुकुट राय के द्वारा इसको स्टैब्लिश किया गया। ओके, और झारखंड के लगभग एरिया में जो है नागवंश का शासन था, खासकर नॉर्थ और साउथ छोटा नागपुर में। ओके, तो फनी मुकुट राय के बारे में हम लोग जानते हैं। यहाँ पर फनी मुकुट राय की क्या क्या विशेषता है, देखिए। एक तो आप यहाँ जान लीजिए कि फनी मुकुट राय जो है ये पुंडरीक नाग के बेटे हैं। पुंडरीक नाग आप समझ रहे होंगे, परीक्षित के बाद परीक्षित के वंशजों ने नागों को मारना शुरू किया, उसी में से एक व्यक्ति पुंडरीक नाग जो है बचकर बनारस की ओर चला जाता है, तो ये वही पुंडरीक नाग है, मदरा मुंडा का उत्तराधिकारी है। ओके, अब यहां पर देखना है आपको कि इनका जो जन्म है ये चौसठ ईस्वी है, चौसठ ईस्वी है, जबकि राजरोहन का जो डेट है ये तिरासी या चौरासी ईस्वी आप याद कर लीजिए। बहुत जगह अलग अलग दिया रहता है, है ना। जैसे कि जे रीड की माने तो राजरोहन जो हुआ था वो टेंथ सेंचुरी में हुआ था, टेंथ सेंचुरी में हुआ था, जबकि इनका जो राजरोहन हुआ था वो कनिष्क के, कनिष्क के समकालीन ये है, कनिष्क के शासन के समय हुआ था। ठीक है, तो जो सही टाइम है वो यही है, इनका जन्म ये हो जाएगा और राजरोहन ये हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। ठीक है, फर्स्ट फर्स्ट सेंचुरी आप ये याद रखिए। ओके, अब क्या होता है, एक मिनट, रिकॉर्डिंग में अकेले के लिए बहुत दिक्कत हो जाता है। चलिए, तो मैं बता रहा था कि जो डेट आपको याद रखना है वो ये याद रखना है। अगर रेफरेंस बोल दिया जाए जे रीड तो राजरोहन टेंथ सेंचुरी हो जाएगा। ठीक है, अब ये जो नागवंश की स्थापना की गई है, ये जो नागवंश की स्थापना की गई है, तो यहां पर, यहां पर जो है देखिए, आपको याद है कि जो फनी मुकुट राय हैं उनका जन्म सुतियांबे में हुआ था। ओके, तो सुतियांबे को ये कैपिटल बनाते हैं, अपनी राजधानी जो बनाते हैं नागवंश की, ये सुतियांबे बनाते हैं। यहीं पर एक सूर्य मंदिर की स्थापना की जाती है, यहीं पर एक सूर्य मंदिर की स्थापना की जाती है। इस समय तक बहुत से लोग, बहुत से जनजाति के लोग जो है आ चुके थे, और ऐसा नहीं कि जनजातियों का ही बोलबाला था, यहाँ पर जो है गैर जनजाति को भी एक अच्छा पोस्ट मिलता था, है ना। जैसे कि इनका जो दीवान है, जो फनी मुकुट राय का दीवान है भवराय श्रीवास्तव, श्रीवास्तव, ये गैर जनजाति हैं, इनको दीवान बनाया गया था।
ये जो मंदिर की स्थापना की गई थी, सूर्य मंदिर की स्थापना, तो यहाँ पर शुद्धिकरण के लिए एक ब्राह्मण को बुलाया गया था और ये जो ब्राह्मण था ये दक्षिण भारत से आया था। बदले में इनको दान में दो गांव दिया गया, एक सोरंडा और एक महूगावा। ये सारंडा नहीं है, सोरंडा है, जो कि लोहरदगा में स्थित है, और महूगावा अभी पलामू में स्थित है। नाम के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये है सुतियांबे में इन्होंने अपनी राजधानी, पहले राजधानी बनाई। अब ये जो क्षेत्र इनका है, जिस तरह से सुतिया पहान ने सात गढ़ और इक्कीस परगना में उस क्षेत्र को डिवाइड किया था, उसी तरह से इन्होंने क्या किया, छियासठ परगना में इसको डिवाइड किया। छियासठ परगना में जो है इसको डिवाइड किया। इस तरह से समय के साथ जो है राजा आते रहे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज और आपको देखना है कि छोटा नागपुर का जो क्षेत्र है ये नागवंश का क्षेत्र है। इसके बगल में पंचेत था, इसके नीचे और इधर जो है क्योंझर का एरिया था। तो पंचेत के साथ इनका वैवाहिक संबंध होता है। जैसी कहानी फनी मुकुट राय की है, उसी तरह की कहानी पंचेत में है। पंचेत में भी एक बच्चे का जन्म होता है, ओके, अरुण वन बोलते हैं पंचेत के क्षेत्र में। बाद में जाके यही जो है पंचेत राज्य की स्थापना करता है यही बच्चा, और इस बच्चे के पोषण में एक गाय का गाय का योगदान होता है, कपिला गाय बोलते हैं। और यही कारण है कि इस राज्य का राज्य चिन्ह जो है वो कपिला गाय की पूंछ है। तो खैर, इन दोनों में वैवाहिक संबंध होता है और इनकी मदद से छोटा नागपुर के जो राजा हैं कौन, फनी मुकुट राय, क्योंझर पर आक्रमण करते हैं और इसको अपने अधीन ले आते हैं। तो बहुत ही बड़ा एरिया था नागवंशों का, ठीक है। इसके बाद है फनी मुकुट राय हो गया। फनी मुकुट राय के बाद मुकुट राय आते हैं, फिर मदन राय आते हैं, फिर प्रताप राय आते हैं। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं प्रताप राय। तो प्रताप राय के लिए आपको ये जानना है कि जब ये राजा बने थे तो उसमें गुप्त वंश का शासन जो है लगभग स्टार्ट हो चुका था। गुप्त वंश का जो शासन है वो लगभग स्टार्ट हो चुका था, ओके। और जैसे कि नागवंशावली के अनुसार ये जो रैंक मैंने बताया, मतलब नंबर जो बताया मैंने, वो बिल्कुल सही है, ये चौथे राजा थे, ठीक है। अब जब ये राजा होते हैं तो गुप्त वंश का शासन लगभग भारत में स्टार्ट हो चुका होता है। तो एक बार की बात है, एक बार की बात है जब झारखंड के क्षेत्र में, झारखंड के क्षेत्र से होते हुए समुद्रगुप्त की सेना जो है ये दक्षिण की ओर जा रही थी। अब ऐसा बार बार, एक दिन तो होता नहीं है, बहुत बार ऐसा चलता है ये, ठीक है, बहुत लंबा समय तक चलता है। तो इसी बीच क्या हुआ कि इनका जो क्षेत्र है, इनका जो क्षेत्र है, कौन सा क्षेत्र, इनका जो कैपिटल है, कैपिटल कौन सा, सुतियांबे। तो सुतियांबे में काफी ज्यादा इनको परेशानी होने लगी और ये असुरक्षित महसूस करने लगे। तब जाके ये राजधानी का परिवर्तन करते हैं और राजधानी जो है ये चूटिया से ये सुती, आ, सुतिया से ये चूटिया कर देते हैं।
अभी क्या है ना, यहाँ पर चुनाव का माहौल है पार्षद का, तो इसीलिए इस तरह का आवाज़ आते रहेगा, है ना। अब मैं वेट करूंगा, अगर गाना बंद होने का तो बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ जाएगा मुझे, ठीक है। तो हल्का हल्का आपको आ रहा होगा, चलिए गाना भी सुनिए, पढ़ाई भी कीजिए। तो सुतियांबे पहले कैपिटल था जहां पर प्रताप राय असुरक्षित महसूस करते हैं। अब इससे राजधानी का परिवर्तन किया जाता है और राजधानी क्या हो गया, चूटिया हो गया, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना है क्योंकि पहला राजधानी परिवर्तन हुआ है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। और ये जो है स्वर्णरेखा नदी के तट पर है, आपको पता होना चाहिए। प्रताप राय के बाद जो इंपॉर्टेंट राजा हैं वो है मुकुंद राय। तो मुकुंद राय ये वो राजा हैं जो कि शशांक के समकालीन थे। शशांक आपको याद होगा, ये वैसे राजा हैं जिनकी राजधानी झारखंड के क्षेत्र में है, मतलब था। दो क्षेत्र है, एक सिंहभूम का क्षेत्र और एक संथाल परगना का क्षेत्र। तो शशांक के ये समकालीन है मुकुंद राय। और मुकुंद राय के लिए आपको ये याद रखना है कि इनके समय में अंधविश्वास का बोलबाला था। एक समय की बात है जब इनका शासन चल रहा था तो अच्छी खासी महामारी फैली हुई थी। अब ये महामारी जो है ठीक नहीं हो रहा था, सभी की तबीयत जो है खराब हो रही थी बार बार। तो किसी तांत्रिक ने मुकुंद राय को नर बलि के लिए सलाह देता है, सलाह दिया। किसी तांत्रिक ने सलाह दिया नर बलि के लिए, तो मुकुंद राय मान जाता है। अब मुकुंद राय नर बलि के लिए दो बच्चे को लेकर आता है, कहीं से लेकर आता है, नाव में बैठकर नदी क्रॉस कर रहा होता है। तो वो नाव जो है नदी में डूब जाता है और उस नाव के साथ मुकुंद राय भी डूब जाते हैं। तो इस तरह से मुकुंद राय की मृत्यु होती है। ओके, मुकुंद राय के बाद जो राजा आते हैं, मुकुंद राय के बाद जो राजा आते हैं वो आते हैं उमदेनी राय, जिसको उदय राय बोलते हैं। और उदय राय के बाद आते हैं कंचन राय। तो कंचन राय जो हैं, कंचन राय, इनके समय में जब ये राजा बने थे तो 12 वर्षों का अकाल पड़ा था, भयंकर अकाल पड़ा था। ओके, अब अकाल पड़ा है तो खेती तो होगी नहीं, तो लोग क्या करते थे, शिकार करते थे, जंगल जाते थे, पशुओं का शिकार करते थे। अब सिर्फ पुरुष ही काफी नहीं थे, इसलिए इसमें स्त्रियों की भी भागीदारी होती थी। जब 13वें वर्ष बरसात हुआ तो कंचन राय ने जितने भी महिलाएं थी जिन्होंने इस शिकार में जो है हमेशा अपना योगदान देती थी, तो उनको शुक्रिया अदा किया गया और वहीं से जो है जनी शिकार प्रथा की शुरुआत हो गई। कहीं-कहीं आप देखेंगे कि ये जो जनी शिकार प्रथा है ये राजा हरिश्चंद्र के द्वारा किया गया है, ऐसा लिखा मिलता है। तो दोनों आप याद रखिएगा, कंचन राय और राजा हरिश्चंद्र राय, ठीक है। ये हो गया। कंचन राय के बाद जो इंपॉर्टेंट राजा है वो है भीमकर्ण। भीमकर्ण इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इनके समय में दो घटनाएं, दो अटैक है और तीसरा है राजधानी परिवर्तन। तो ये तीन घटनाएं इंपॉर्टेंट है। तो पहली घटना जो है लक्ष्मी कर्ण, जो कि मध्य प्रदेश के जबलपुर के पास त्रिपुरी है, तो वहीं का शासक है जिसको कलचुरी शासक बोलते हैं। ये भीमकर्ण पर अटैक करता है, लेकिन लक्ष्मीकर्ण को भीमकर्ण बुरी तरह से पराजित कर देता है। ओके, और ये जो भीमकर्ण है ये भीम राय है, गंधर्व राय का बेटा भीम राय है, तो इसको पराजित करने के बाद ये कर्ण की उपाधि ले लेता है। ओके, सिर्फ बात यहीं तक नहीं बनती है, आगे चलकर आगे चलकर रक्सेल जब आते हैं पलामू के क्षेत्र में, रक्सेल जो है ये राजपूत हैं, और जब पलामू के क्षेत्र में आते हैं तो ये जो है अभी जो राजधानी है वो चूटिया है, रांची के आसपास का, तो यहाँ पर ये आक्रमण करते हैं नागवंश के क्षेत्र में। भीमकर्ण रक्सेलों को भी पराजित करता है, सिर्फ पराजित ही नहीं करता, पराजित करके जो पलामू का क्षेत्र है जो रक्सेलों के अधीन था उसका कुछ हिस्सा अपने अधीन कर लेता है, जिसमें टोरी परगना का क्षेत्र शामिल है जो कि अभी लातेहार में है। ओके, ये हो गया। साथ ही साथ इनको एक वासुदेव की मूर्ति भी प्राप्त होती है, ये हो गया। अब इनके समय में ही, भीमकर्ण के समय में ही जो मुस्लिम आक्रमणकारी हैं ये बंगाल के क्षेत्र में जाते थे आक्रमण करने के लिए, और इसी दौरान इनको झारखंड से होकर गुजरना पड़ता था। बीच में आता था क्या, चोटिया। तो राजधानी इनको असुरक्षित महसूस होने लगी और फिर बाद में ये राजधानी का परिवर्तन करते हैं। तो अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, अभी तक हम लोगों ने देखा कि जो फनी मुकुट राय हैं वो सुतियांबे बनाते हैं, उसके बाद आते हैं प्रताप राय, वो चोटिया बनाते हैं, और भीमकर्ण चोटिया से क्या करता है, खोखरा करता है। तो ये तीन राजधानी का परिवर्तन हो चुका है। भीमकर्ण के बाद जो इंपॉर्टेंट राजा है, बस आपको समझ लेना है यहाँ पर कि जो फेनुकरण राय है, ये सेकेंड अटैक, अच्छा सेकेंड अटैक जो रक्सेलों के द्वारा किया जाता है इसको बरवा की लड़ाई बोलते हैं। जैसे गुमला में जो शंख नदी निकलती है तो निकलने के साथ साथ ये दो पार्ट में बंटकर एक मैदान का निर्माण करती है, उसी को बरवा का मैदान बोलते हैं। वहीं पर यह लड़ाई हुआ रहता है और इसके पश्चात क्या होता है कि अपनी सीमा जो है ये गढ़वाल तक फैलाते हैं, पलामू की टोरी भी अपने में शामिल कर लेते हैं। ओके, ये चीज आपको ध्यान रखना है। भीम सागर का भी निर्माण करते हैं, राजधानी चोटिया से ये खुकरा जो है स्टैब्लिश कर लेते हैं, ट्रांसफर कर लेते हैं। ठीक है, इसके बाद जो राजा है वो है फेनुकरण राय। तो फेनुकरण राय के लिए आपको यही याद रखना है कि ये खिलजी के समकालीन थे, ये जो है खिलजी के समकालीन थे। एक मिनट, ओके, ये जो है खिलजी के समकालीन थे। और इस समय आपको ये याद रखना है कि अलाउद्दीन खिलजी के जो सेनापति थे मलिक काफूर, ये जब दक्षिण भारत की ओर जा रहे थे तो इन्हीं के समय झारखंड से होकर गुजरे थे। ये फेरुकरण राय हैं। इसके बाद इंपॉर्टेंट राजा जो है वो है शिवदास कर्ण। तो शिवदास कर्ण जो है ये तुगलक के समकालीन है और आपने पढ़ा भी होगा कि गंजघंट गजघंट राय के द्वारा जो है एक मंदिर का निर्माण करवाया गया, लेकिन रियली में जो मंदिर स्टैब्लिश किया गया है वो शिवदास कर्ण के द्वारा किया गया। ये बात हो रही है घाघरा गुमला के हापामुनि मंदिर की। ओके, ये आप याद रखिएगा। और ये जो मंदिर है इसमें विष्णु की प्रतिमा स्थापित किया गया था सियानाथ देव के द्वारा। ठीक है, पूजा पाठ की जो प्रक्रिया है वो सियानाथ देव के द्वारा करवाया गया था। शिवदास कर्ण के बाद बहुत सारे राजा आते हैं।
जो कि लोधी वंश के समकालीन, उसमें पृथ्वीकरण, प्रतापकरण, छत्रकरण, विराटकरण, सिंधुकरण है। तो ये सभी जो है ये लोधी वंश के समकालीन है, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं प्रतापकर्ण को। तो प्रतापकर्ण के लिए आपको ये याद रखना है कि इनके समय में जो तमाड़ के राजा थे उन्होंने घटवालों के साथ मिलकर विद्रोह किया, ठीक है। इन्होंने घटवालों के साथ मिलकर विद्रोह किया और इनका जो राजधानी है, राजधानी क्या है, खुखरा है। तो खुखरा में इनका जो किला है वहीं पर प्रताप राय को बंदी बना लिया जाता है। तो इनका एक साथी है, इनका एक साथी है खैरागढ़ का राजा, खैरागढ़ का राजा राजा बागदेव। तो इनके तक बात पहुंचती है और फिर ये किसी तरह से प्रताप कर्ण की मदद करते हैं और इनको जो है बंदी से रिहा करवा देते हैं। बदले में प्रताप कर्ण खुश होकर अपने मित्र बागदेव को जो है कर्णपुरा का क्षेत्र दे देते हैं। ये बागदेव रामगढ़ वाले नहीं है, ये ध्यान रखना है, ओके। हम्म तो ये जब क्षेत्र इनको दिया जाता है तो ये रिवार्ड के रूप में दिया गया, ये आपको पता होना चाहिए किनको, बागदेव का। और ये रामगढ़ वाले बागदेव जो है नहीं है, ठीक है, ये हो गया। प्रताप कर्ण के बाद जो राजा है वो है छत्रकर्ण। तो छत्रकर्ण के समय आपको ये याद रखना है कि कुराम्बे के क्षेत्र में वासुदेव मतलब विष्णु की मूर्ति जो स्थापित की गई थी, ओके। और इन्हीं से प्रभावित होकर जब वैष्णव संत महाप्रभु चैतन्य महाप्रभु जो हैं ये मथुरा की ओर जा रहे थे, तो झारखंड से होकर जा रहे थे, साउथ से मथुरा की ओर झारखंड से होकर जा रहे थे। इनको पता चलता है कि ऐसी ऐसी मूर्ति है, काफी ये प्रभावित होते हैं सुनकर, और इन्हीं के लिए, इसी मूर्ति के लिए चैतन्य महाप्रभु जो है झारखंड के क्षेत्र में रुकते हैं, ठीक है। पंच परगना के क्षेत्र में ये रुकते हैं। और ये जो घटना है और झारखंड की कुछ चर्चा चैतन्य महाप्रभु ने चैतन्य चरितामृत में किया है, ओके। ये चीज आपको पता होना चाहिए, खासकर भौगोलिक आकार की चर्चा जो है इसमें की गई है। छत्रकर्ण हो गया। इसके बाद मधुकर्ण शाह है। देखिए अभी तक क्या हो रहा था कि जो नागवंश के लोग हैं, नागवंश ये अपना जीवन यापन खुद से कर रहे हैं, मतलब टैक्स जो है ये किसी पब्लिक से नहीं ले रहे हैं। अब यहाँ पर मुगलों का आक्रमण होता है, मुगलों का आक्रमण होता है और अकबर के समय जो है टैक्स देना ये स्टार्ट कर देते हैं। ये 1585 की घटना है। 1585 में अकबर अपने सेनापति शाहबाज खां को भेजता है, कुकरा में आक्रमण करता है और टैक्स यहाँ से मालगुजारी जो है स्टार्ट हो जाता है, ओके। तो ये पहला समय है जब नागवंशों ने, नागवंशियों ने मुगलों को टैक्स दिया। लेकिन अभी भी, अभी भी ये पब्लिक से टैक्स नहीं ले रहे हैं, ये टैक्स ये खुद से दे रहे हैं। तो एक मधुकर्ण शाह के लिए आपको ये याद रखना है, ठीक है। इसके बाद वैरी साल आपको पढ़ना है। वैरी साल जिनका ओरिजिनल नाम भूपति राय था और ये शेर शाह से बहुत ज्यादा प्रभावित थे। इस तरह से शेर खां ने हुमायूं को पराजित करके अपना नाम चेंज किया था, तो इन्हीं से प्रभावित होकर भूपति राय ने वैरी साल के रूप में अपना नाम चेंज किया, ओके।
तो ये पहला नागवंशी राजा है जिन्होंने साल की उपाधि धारण की है, ठीक है। अब अकबर के समय से ही ये अकबर को जानकारी मिल गई, मुगलों को ये जानकारी मिल गई कि ये जो झारखंड का क्षेत्र है, यहाँ बहुत सारे क्षेत्र में हीरा मिलता है, सोना नहीं, सोना तो मिलता ही था, हीरा मिलता है। जैसे कि किसी ने कहा है शंख नदी मिलता है, किसी ने कहा है दक्षिण कोयल में मिलता है। शंख मानकर चलिए, शंख में ज्यादा देखने को मिलता है, ओके। तो वैरी साल के समय में ही हीरा प्राप्त किया जाता है, ये खबर सबके, सब जगह फैल गई थी, ठीक है। अब अकबर ये ट्राई करता है कि किसी तरह से ये जो पद्धति है हीरा प्राप्त करने का, ये हमारे अधीन आ जाए, ओके। तो इस तरह से ये चलता है। वैरी साल के बाद जो है मुगलों का आक्रमण होता है और अकबर तो पहले से ही ट्राई कर रहा है। तो रीजन दो है झारखंड में आक्रमण करने का। जो मधुकर्ण शाह के समय आक्रमण किया गया 1585, वो रीजन सिंपल था, टैक्स। लेकिन अब थोड़ा आगे बढ़ना चाहता है मुगल, तो अब दो रीजन है। पहला रीजन है एक तो हीरा प्राप्त करना, दूसरा रीजन सबसे बड़ा है कि जितने भी मुगल के विद्रोही हैं ये लोग क्या करते हैं, बंगाल में जाते हैं, बंगाल से फिर झारखंड में छुप जाते हैं। तो इससे भी ये जो है निजात पाना चाहते थे अकबर के लोग, अकबर है ना। तो इन दो मुख्य कारणों से अकबर जो है आक्रमण करवाता है। वैरी साल के समय जो है ऐसा तो नहीं हो पाता है, लेकिन वैरी साल के बाद जो राजा बनता है उनके समय में ऐसा हो जाता है। तो ये कौन राजा है? ये राजा दुर्जन साल। दुर्जन साल जो है ये वैरी साल का ही बेटा है, ये वैरी साल का ही बेटा है, ओके। अब क्या होता है कि अकबर के समय में ही दुर्जन साल ने शासन संभाल लिया, लेकिन ये टैक्स नहीं दे रहा है। ये जो है टैक्स, अब हीरा का राजा है, हीरा का व्यापारी है, व्यापारी कहना गलत होगा, हीरों के सौदागर राजा हैं, तो इतना बड़े राज, इतने बड़े राजा हैं तो कहीं ना कहीं पावर खुद को समझ में आता है, तो ये टैक्स देना बंद करता है। जब अकबर को ये बात पता चलती है तो अकबर तो कोशिश करता है लेकिन ये नहीं कर पाता है। अकबर की भी मृत्यु हो जाती है। अकबर के बाद जो राजा बनता है जहांगीर, जहांगीर, अब ये थोड़ा पावरफुल स्टार्ट किया है तो पावरफुल है, ओके। तो जहांगीर को ये जब पता चलता है कि दुर्जन साल एक ऐसा राजा है जिसके चारों ओर हीरा ही हीरा है, लेकिन ये टैक्स नहीं दे रहा है, तो स्टार्टिंग में कुछ लोगों को ये भिजवाता है, लेकिन फिर भी जहांगीर सफल नहीं हो पाता है। रीजन बहुत सारे हैं। एक रीजन ये भी कि दुर्जन साल बोलता है मेरे पास पैसे नहीं है, क्योंकि ये पब्लिक से पैसे नहीं लेता था, ओके। तो जहांगीर क्या करता है, सबसे पहले तो जो जफर खां है इसको भिजवाता है। जफर खां जो है ये बिहार का ही सूबेदार है, लेकिन बीमारी के कारण इसकी मृत्यु हो जाती है।
इस्लाम खां जो है ये बंगाल का सूबेदार है और बिना अनुमति के ही, जहांगीर के बिना अनुमति के ही ये चला जाता है जहांगीर को खुश करने के लिए, लेकिन इसके भी मृत्यु हो जाती है। अब मामला सीरियस है, तो जहांगीर क्या करता है, इब्राहिम खां, इब्राहिम खां आपको याद होगा, ये जो है नूरजहां का भाई है, बिहार का सूबेदार है और ये वही व्यक्ति है जिसकी हत्या शाहजहां ने किया था। ओके, तो इब्राहिम खां जाता है, ये आक्रमण करता है दुर्जन साल पर, दुर्जन साल पर आक्रमण करता है। ये बात हो रही है 1615 की। तब दुर्जन साल बोलता ठीक है मैं टैक्स देने के लिए तैयार हूं, लेकिन इब्राहिम खां नहीं मानता है, क्योंकि इब्राहिम खां को ये निर्देश मिला हुआ था कि दुर्जन साल को लेकर आना है। ओके, तो इब्राहिम खां दुर्जन साल को लेकर जाता है और ग्वालियर के जेल में कैद कर देता है। ये घटना है 1615 की। ओके, 1615 में दुर्जन साल को कैद कर दिया जाता है। अब ये कहा जाता है कि इन्हीं का एक मित्र, किनका मित्र, दुर्जन साल का ही एक मित्र झारखंड के क्षेत्र से जहांगीर के दरबार में जाता है और एक बड़े हीरे को लेकर जाता है। बैंगनी कलर का हीरा होता है। इस हीरा को देखकर सभी लोग प्रभावित होते हैं, कभी ने ऐसा, किसी ने ऐसा हीरा किसी ने देखा नहीं था। ओके, तो इसकी शुद्धता के बारे में किसी को पता नहीं चल पाता है, क्योंकि जितने भी विद्वान थे उस दरबार में उन्होंने ऐसा हीरा देखा नहीं था। तब ये व्यक्ति जो इस हीरा को लेकर गया था वो रिकमेंड करता है कि आपके कैद में एक व्यक्ति है जो हीरा का बहुत बड़ा पारखी है, क्या नाम है, दुर्जन साल। जहांगीर को याद आता है कि हाँ एक व्यक्ति है हमारे पास ऐसा, तो उनको बुलाया जाता है। उनको जब बुलाया जाता है, दुर्जन साल इस हीरा को इतना बढ़िया से एक्सप्लेन करता है, जहांगीर जो है ये प्रसन्न हो जाता है और दुर्जन साल को इनाम के तौर पर रिहा कर देता है। तो 1615 में कैद किया गया था, 1627 में जो है इनको रिहा कर दिया गया। दुर्जन साल तो रिहा होते ही होते हैं, साथ ही साथ इनके कुछ मित्र, अब ये 12 साल की घटना है तो 12 साल में काफी ज्यादा मित्र बन गए थे इनके, तो इनके साथियों को भी साथ में छोड़ दिया जाता है। अभी तक जो राजधानी है वो खुखरा है। ओके, जब ये वापस आता है, इन पर एक चीज और आपको याद रखना है कि जो टैक्स रखा जाता है, क्योंकि रीजन, मेन रीजन तो वही था ना, ये टैक्स नहीं देते थे, तो छह हजार रुपए प्रति वर्ष जो है ये टैक्स देगा, ऐसा संधि करके इनको छोड़ा जाता है। जब ये अपने क्षेत्र में पहुंचता है तो क्या देखता है कि मेरी गद्दी पर कोई और विराजमान है और उस गद्दी को वो छोड़ना नहीं चाहता है। तो इनके साथी जो साथ में रिहा हुए हैं, इनकी मदद से ये वापस गद्दी में बैठते हैं। ओके, जब ये वापस गद्दी में आते हैं तो अब क्या है कि ये जो क्षेत्र है, कौन सा क्षेत्र, खुखरा, यहाँ पर ये असुरक्षित महसूस करने लगते हैं। एक ये कारण है। दूसरा कारण ये है कि इनके साथ जो साथी गए थे वो कह रहे थे कि हीरा का इतना बड़ा राजा और इनका कोई बड़ा सा, कोई अच्छा सा किला नहीं है। तो फिर जो दुर्जन साल है वो क्या करता है, पहला तो राजधानी परिवर्तन करता है, खुखरा से दोईसा ले आता है और दोईसा में एक किला का निर्माण करवाता है, नवरत्नगढ़ का किला। और ये किला बहुत ही स्पेशल है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
तो क्या खास है इस किले के लिए? तो ये जो किला है ये तीन ओर जो है पहाड़ियों से घिरा हुआ है और एक ओर से नदी, साउथ कोयल नदी से ये घिरा हुआ है। स्टार्टिंग में ये पाँच मंजिला था, लेकिन अभी तीन मंजिला दिखाई पड़ता है। ओके, ये आपको याद रखना है। इसकी जो हाइट है वो बयालीस मीटर है, इसकी जो दीवारें हैं वो तैंतीस इंच मोटी हैं। ये नवरत्नगढ़ नवरत्नगढ़ का किला है जिसका निर्माण सोलह सौ छत्तीस, ये डेट इंपॉर्टेंट नहीं है, सोलह सौ छत्तीस से सोलह सौ उनचालीस तक हुआ था। किसने करवाया था? दुर्जन साल ने करवाया था। ठीक है, दुर्जन साल के बाद जो राजा बनते हैं वो है रघुनाथ शाह। <clears throat> रघुनाथ शाह सत्रहवीं सदी में जो है नागवंशी राजा बनते हैं और ये नागपुरी भाषा के प्रख्यात कवि थे। नागपुरी भाषा के जिस तरह से जब आप रामगढ़ पढ़ते हैं, दलेल सिंह पढ़ते हैं, तो खोरठा के लिए वो प्रख्यात माने जाते हैं, उसी तरह से रघुनाथ शाह नागपुरी भाषा के प्रख्यात कवि माने जाते हैं। इनके समय में बहुत ही ज्यादा मंदिरों का निर्माण करवाया गया है, है ना। इनके समय में बहुत ही ज्यादा मंदिरों का निर्माण करवाया गया है और यही कारण है कि इनके कार्यकाल को नागवंशियों का स्वर्ण काल कहा जाता है। ठीक है, जैसे बोड़िया मंदिर हो गया, सीताराम मंदिर हो गया। लेकिन ये जो है युद्ध क्षेत्र में कमजोर थे और यही कारण है कि मेदिनी राय जो कि पलामू का राजा है, आसानी से रघुनाथ शाह पर आक्रमण करता है। अभी जो राजधानी है वो राजधानी क्या है? खुखरा है। अभी जो राजधानी है ये राजधानी क्या है? खुखरा है। ठीक है, और ये इस राजधानी में, सॉरी राजधानी दोईसा है ना, खुखरा कहाँ है? दोईसा है। खुखरा तो दुर्जन साल ने ट्रांसफर कर दिया है, तो दोईसा है और दोईसा में एक किला है, नवरत्नगढ़ का किला। तो इस किला को जो है आ, काफी ज्यादा नुकसान पहुँचाया जाता है मेदिनी राय के द्वारा। ठीक है, मेदिनी राय के द्वारा काफी ज्यादा नुकसान पहुँचाया जाता है और इस किला में एक बहुत ही बड़ा दरवाजा लगा हुआ होता है, नागपुरी दरवाजा इसको बोलते हैं। इस दरवाजा को मेदिनी राय अपने साथ ले जाता है। ओके, ये चीज ध्यान देना है। बाद में जब दाऊद खां जो कि औरंगजेब का सूबेदार है पलामू पर आक्रमण करता है, तो ये नागपुरी दरवाजा अपने साथ औरंगाबाद ले जाता है, पटना ले जाता है, पटना ले जाता है। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट राजा है वो है रामशाह। तो रामशाह के लिए इंपॉर्टेंट क्या है ये आपको पता होना चाहिए। ये औरंगजेब और बहादुर शाह प्रथम के समकालीन थे। ये कुछ खास नहीं है। खास ये है कि इनके दस बेटे थे। सबसे बड़ा जो था वो यदुनाथ शाह था और चौथा बेटा जो था वो था एनीनाथ शाह या एनीनाथ शाहदेव। ठीक है, ये राजा नहीं था, ये ठाकुर था। सोलह सौ इक्यानवे में इन्होंने जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया। इन्होंने ही हटिया की स्थापना की, इन्होंने ही हटिया बाजार की स्थापना की। ओके, ये हो गया, ये राजा नहीं बनते, ये ठाकुर है। जो मेन राजा बनते हैं रामशाह के बाद, वो इनके बड़े बेटे यदुनाथ शाह बनते हैं, यदुनाथ शाह। अब यदुनाथ शाह जब राजा बनते हैं तो औरंगज़ेब के समय, औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद, औरंगज़ेब के समय ही जो है ये बन जाते हैं। ओके, मतलब प्रभाव में रहते हैं ये औरंगज़ेब के समय से ही, और ये सब कुछ देख रहे हैं कि क्या है क्या नहीं है, औरंगज़ेब पावरफुल है। तो औरंगज़ेब की जब मृत्यु हो जाती है तो ये टैक्स देना बंद कर देता है। जब ये टैक्स देना बंद कर देता है तो उस समय के जो राजा हैं उतने तो पावरफुल नहीं है, लेकिन बिहार का जो सूबेदार है, क्या नाम है, सरबुलंद खां। तो सरबुलंद खां जो है ये आक्रमण करता है, ये आक्रमण करता है और जो संधि होती है बिना लड़े जो है ये हार मान लेते हैं यदुनाथ शाह। जो संधि होती है एक लाख रुपए टैक्स की जो है संधि होती है, मालगुजारी देने के लिए जो है बात कही जाती है। अब यहाँ पर आपको याद रखना, आगे मैं पढ़ाऊँगा अभी, ठीक है। सरबुलंद खां जो है ये चेरो राजा रणजीत राय की मदद से जो है, चेरो राजा रणजीत राय की मदद से यदुनाथ शाह पर आक्रमण करता है और रणजीत राय जो है इसके अंतर्गत टोरी परगना का क्षेत्र जो है ये ले लेता है, तीन साल तक अपने साथ रखता है, ठीक है। अभी आगे आएगा, हम लोग पढ़ेंगे उस चीज को, अभी तो नागवंशी पढ़ रहे हैं ना। और ये जो पीडीएफ है आपको दे दिया जाएगा, पीडीएफ टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे लिंक भी दिया हुआ होगा, ठीक है। तो ये चीज हो गया यदुनाथ शाह के लिए, आपको ये याद रखना है। इसके बाद राजधानी का परिवर्तन जो होता है, यदुनाथ शाह के समय झारखंड के आसपास के जो क्षेत्र हैं ये मराठों का आक्रमण स्टार्ट हो जाता है। लेकिन ध्यान देना है कि झारखंड में अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, झारखंड में स्टार्ट होगा श्याम सुंदर शाह के समय, अभी आसपास के क्षेत्र में जो है आक्रमण हो रहा है, ओके। और रीजन वही है कि मराठों के आक्रमण के कारण जो है ये राजधानी का परिवर्तन करते हैं। एक तो मराठा आक्रमण है, एक वो डर है, हालाँकि झारखंड में मराठों का आक्रमण नहीं हो रहा है। दूसरा है वही मुगलों का हस्तक्षेप बार बार हो रहा है, तो ये राजधानी का परिवर्तन करते हैं और दोईसा से कहाँ कर देते हैं, पालकोट कर देते हैं। ये हो गया यदुनाथ शाह के लिए। इसके बाद है, इसके बाद है शिवनाथ शाह। तो शिवनाथ शाह जो है यदुनाथ शाह का उत्तराधिकारी है और फर्रुख सियर के समकालीन है। फर्रुख सियर जो कि मुगल बादशाह हैं। अब ये भी जो है टैक्स नहीं देता है। जब ये टैक्स नहीं देता है तो जो बिहार के सूबेदार हैं फखरुद्दौला, ये आक्रमण करते हैं, ये आक्रमण करते हैं, ओके, शिवनाथ शाह पर। तो संधि होती है दोनों में। संधि क्या होती है, बारह हजार रुपए मालगुजारी देना पड़ेगा, इस पर संधि हो जाती है। शिवनाथ शाह के बाद जो राजा बनते हैं ये है उदयनाथ शाह। तो उदयनाथ शाह जो है ये रातूगढ़ वाले राजा नहीं है, ये दूसरे हैं, रातूगढ़ वाले बाद में आएँगे, ठीक है। तो शिवनाथ शाह का ये उत्तराधिकारी है और यहाँ मैंने लिख दिया रातूगढ़ वाला ये नहीं है। तो उदयनाथ शाह के लिए आपको याद रखना है कि टेकारी का जो जमींदार है सुंदर सिंह, रामगढ़ का जो राजा है विष्णु सिंह। तो ये लोग जो टैक्स दे रहे हैं, ये लोग टैक्स कैसे टैक्स कैसे दे रहे हैं? ये लोग टैक्स दे रहे हैं अपना उदयनाथ शाह को, और फिर उदयनाथ शाह जो है ये दे रहा है अलीवर्दी खां को। ये आपको याद रखना है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि टेकारी के जमींदार सुंदर सिंह या फिर रामगढ़ के राजा विष्णु सिंह अलीवर्दी खां को टैक्स किनके थ्रू देते थे? ओके, तो ये आपको याद रखना चाहिए। श्याम सुंदर सिंह जो है, इसके बाद श्याम सुंदर सिंह है, और इसके लिए यहाँ पर सिंह नहीं होगा, श्याम सुंदर शाह होगा। ओके, शाह होगा, ठीक है। तो ये उदयनाथ शाह के भाई हैं और इन्हीं के समय मराठों का आक्रमण स्टार्ट हो जाता है झारखंड में। अभी हम लोगों ने कुछ देर पहले क्या पढ़ा था कि जो झारखंड के क्षेत्र के आसपास का एरिया है वहां पर मराठों का आक्रमण हो रहा है यदुनाथ शाह के समय, लेकिन झारखंड के क्षेत्र में नहीं हो रहा है। श्याम सुंदर शाह के समय झारखंड में मराठों का आक्रमण स्टार्ट हो जाता है, लेकिन ये प्रत्यक्ष रूप से नहीं है। प्रत्यक्ष रूप से कहने का मतलब है उनकी मंशा डायरेक्टली झारखंड में आक्रमण करने की नहीं है, उनको आक्रमण करना है बंगाल के क्षेत्र में, इसलिए झारखंड से होते हुए गुजर रहे हैं और फिर झारखंड में इनका आक्रमण हो रहा है। ओके, इसके बाद है जब श्याम सुंदर शाह का शासन चल रहा था, अब देखिए मराठों का पूरा जो ध्यान है वो बंगाल में है, झारखंड में नहीं है, झारखंड होते हुए ये जा रहे हैं। तो अलीवर्दी खां का शासन चल रहा था बंगाल में, ये नवाब थे। ओके, अब इनके बहुत सारे दुश्मन हैं, अलीवर्दी खां के बहुत सारे दुश्मन हैं। तो इनके कुछ दुश्मन बुलाते हैं रघुजी भोसले को, इनवाइट करते हैं। रघुजी भोसले जो है ये भी अलीवर्दी खां का दुश्मन है। तो रघुजी भोसले को पता चलता है कि हाँ ऐसा ऐसा रास्ता हम लोग जाकर इन पर आक्रमण कर सकते हैं, प्लानिंग की जाती है। रघुजी भोसले भास्कर राव पंडित को भेजता है और भास्कर राव पंडित जो है अलीवर्दी खां पर आक्रमण करता है, लेकिन अलीवर्दी खां भास्कर राव पंडित को पराजित कर देता है। ओके, अब रघुजी भोसले खुद जाता है। ये जो घटना मैंने बताया ये घटना 1742 का, 1742 का। अब रघुजी भोसले खुद जाता है, 1743 की घटना है। तो जब रघुजी भोसले जाता है तो ये ताकतवर है, काफी सेनाओं के साथ जाता है, झारखंड से होकर गुजरता है, अलीवर्दी खां के पास ये जाता है। अलीवर्दी खां को जब पता चलता है कि रघुजी भोसले खुद आ रहा है और इनको लगता है कि मैं खुद इनको पराजित नहीं कर पाऊंगा, तो ये दो काम करता है। पहला काम, जो मुगल बादशाह उस समय है उनको इस चीज की कंप्लेन करता है, पहला चीज। दूसरा, इनके जो दुश्मन है, इनके जो दुश्मन है कौन है इनके दुश्मन? पेशवा बालाजी राव। तो पेशवा बालाजी राव तक ये खबर पहुंचाते हैं और पेशवा बालाजी राव को जब पता चलता है कि रघुजी भोसले यहाँ पर आया हुआ है, तो पेशवा बालाजी राव इनके पीछे पीछे झारखंड के क्षेत्र से होते हुए आते हैं इन पर आक्रमण करने के लिए। और रघुजी भोसले को जब ये पता चलता है तो ये फिर राजमहल के रास्ते भाग जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये चलता है। यहाँ मैंने लिख दिया है।
इससे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। रघुजी भोसले खुद आक्रमण करते हैं और अलीवर्दी खां जो है मराठा पेशवा बालाजी राव से मदद मांगते हैं कि आक्रमण करते हैं इस पर, और ये जो है राजमहल के रास्ते भाग जाता है। क्लियर, ये हो गया। बाद में इन दोनों के बीच संधि होती है 31 अगस्त 1743 में। ये जो संधि है रघुजी भोसले और बालाजी राव, बालाजी पेशवा बालाजी राव के बीच होती है। तो इसमें इस संधि में क्या है, देखिए दोनों में जो दुश्मनी थी, दुश्मनी थी मराठा के क्षेत्र को लेकर। तो संधि क्या होती है कि जो बाकी एरिया वो रहेगा बालाजी राव का, लेकिन बिहार, बंगाल, उड़ीसा ये रघुजी भोसले के अंतर्गत रहेगा, ठीक है। तो हम लोगों ने जो राजधानी देखा, अब देखिए यहाँ से क्या हो रहा है कि मराठों का आक्रमण बार बार हो रहा है तो मुगलों का प्रभाव कम हो गया है। अब हम लोगों ने जो राजधानी देखी वो क्या है, पहला जो कैपिटल था नागवंशियों के लिए ये था सुतियांबे, और लास्ट कैपिटल रहेगा रातूगढ़। ये पूरा आपको लिस्ट पता होना चाहिए, याद होना चाहिए कि सुतियांबे जो है फनी मुकुट राय के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था, चुटिया प्रताप राय, खुखरा भीमकर्ण, दोईसा दुर्जन साल, पालकोट यदुनाथ शाह, पालकोट भौरो, जगन्नाथ शाह, रातूगढ़ उदयनाथ शाह। ओके, ये एक, एक एक्स्ट्रा है, ये आप याद कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो ये कैपिटल आपको याद होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर दो चीज आपको ध्यान देना है कि एनीनाथ शाह जो है ये राजा नहीं बना था, ये ठाकुर था, लेकिन कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है, इन्होंने जो है अपनी एक राजधानी बनाई थी दोईसा से सतरंजी बीच में, आपको याद है यदुनाथ शाह के ये छोटे भाई हैं और यदुनाथ शाह के समय दोईसा राजधानी था, दोईसा से यदुनाथ शाह पालकोट करते हैं। तो एक राजधानी सतरंजी आप याद रखिएगा जो कि एनीनाथ शाह करते हैं। क्वेश्चन आया हुआ है, क्वेश्चन पूछ लेता है, इसलिए मैंने ये बताया, ठीक है। ये बड़कागढ़ के ठाकुर थे और शरणनाथ शाह जो है ये नागवंशी राजा हैं और इनके समय में जमींदारी प्रथा का उन्मूलन होता है। ये दोनों पॉइंट आप याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं पलामू। तो पलामू का जो क्षेत्र है इसमें सबसे पहले जो शासन रहा है वो रक्सेलों का रहा है, ना कि चेरों का। सभी लोग चेरों के लिए जानते हैं, लेकिन सबसे पहले रक्सेल का शासन रहा है। रक्स, रक्सेल जो है इसमें बहुत से राजा हुए हैं। जो लास्ट राजा है मानसिंह, ये आप याद रखिएगा। चेरों में साहबत राय ये इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि यहाँ पर भले चेरो जनजाति से ये बिलोंग करते थे, लेकिन चेरो वंश की स्थापना नहीं हुई थी। चेरो वंश की जो स्थापना होती है वो भागवत राय से होते हैं, होता है। भागवत राय के बाद अनंत राय, फिर सहबल राय, इस तरह से ये आता है। ओके, देखिए ये पूरा बनाया हुआ है प्रताप राय के बाद जो है ये यहाँ पर आपने देखा सहबल राय, ठीक है। तो सहबल राय के बाद, सहबल राय के बाद जो राजा बनता है वो बनता है प्रताप राय। प्रताप राय के बाद भूपाल राय बनता है, इसके बाद मेदिनी राय बनता है, इसके बाद रुद्र राय, फिर दिक्पाल राय, साहेब राय, रणजीत राय, जय कृष्ण राय, चित्रजीत राय और गोपाल राय। ये कुछ इंपॉर्टेंट राजाओं के नाम मैंने लिखे हैं, ठीक है। एक मिनट, ओके, तो मैंने बताया कि जो चेरो वंश है, मेनली चेरो वंश ही पढ़ना है, रक्सेल का तो बहुत ही कम समय तक शासन रहा। तो चेरो वंश में इतने सारे जो है राजा हैं जो कि इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो पलामू का जो रक्सेल वंश है वहां से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि सबसे पहले पलामू में रक्सेल वंश का ही शासन रहा। ओके, तो रक्सेल जो है ये छत्तीसगढ़ और झारखंड, छत्तीसगढ़ और झारखंड में इनका मेनली शासन देखा जाता है और पलामू में सबसे पहले रक्सेलों का ही जो है शासन है। रोहतासगढ़ से होते हुए ये पलामू के क्षेत्र में आए थे और खुद को ये जो है राजपूत मानते हैं। ओके, राजपूताना क्षेत्र से रोहतासगढ़, फिर रोहतासगढ़ से पलामू, ये चीज आपको याद रखना है। तो झारखंड में इनका जो आगमन हुआ है, झारखंड में इनका जो आगमन हुआ है ये दो रास्तों से हुआ है और दो रास्तों से होने के कारण इनको दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। एक को बोला जाता है देवगन और एक को बोला जाता है कुंडेलवा। तो कुंडेलवा जो है ये चतरा होते हुए झारखंड आए थे और देवगन जो है ये हरिहरगंज महाराजगंज होते हुए झारखंड आए थे। अब इस समय जब रक्सेलों का यहाँ पर आगमन हो रहा है तो बहुत सारे जनजाति के लोग हैं, उसमें से सबसे ज्यादा अगर इस क्षेत्र की बात की जाए तो सबसे ज्यादा खरवार जनजाति के लोग हैं। और खरवार में आपको एक नाम याद रख लेना है, प्रताप धवल जो है ये एक प्रमुख शासक थे। प्रताप धवल जो है एक प्रमुख शासक थे, ठीक है। अब इसके बहुत सारे राजा हुए, तो इसमें जो लास्ट राजा हुए उनका नाम है मानसिंह। तो मानसिंह के अंतर्गत एक व्यक्ति काम करता था जिसका नाम था भागवत राय। तो भागवत राय किसी तरह से मौका देखकर मानसिंह की हत्या करता है और ये चेरो जनजाति से बिलोंग करता है। तो फिर ये चेरो वंश की स्थापना करता है, चेरो राजवंश की स्थापना करता है। तो यहीं से स्टार्ट हो जाता है चेरो राजवंश। और ये जो है ध्यान रखना है कि मानसिंह ये अकबर वाला नहीं है, ये दूसरा मानसिंह है, ये रक्सेलों का है। ओके, अभी दूसरा मानसिंह आएगा पंद्रह सौ नवासी में आएगा। अभी ये जो बात हो रही है पंद्रह सौ बहत्तर की बात हो रही है, जिसको अब मार दिया गया है भागवत राय के द्वारा। अब चेरो वंश की स्थापना हो गई है। तो चेरो वंश की स्थापना कब हुई है? पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। किसने किया है? भागवत राय ने किया है। अब पंद्रह सौ नवासी में आपने देखा कि पंद्रह सौ पचासी में ही नागवंशियों पर जो है अकबर के द्वारा आक्रमण करवा के टैक्स देने के लिए मजबूर किया जाता नागवंशियों को। पंद्रह सौ नवासी में अकबर का सेनापति मानसिंह ये पलामू के क्षेत्र में आता है, पलामू में आक्रमण करता है और पंद्रह सौ नब्बे में भागवत राय जो है मुगलों की अधीनता स्वीकार कर लेता है। जब अकबर की मृत्यु होती है तो फिर से टैक्स देना ये जो है चेरो वंश के लोग बंद कर देते हैं। ओके, भागवत राय के बाद जो राजा बनता है वो इनका पुत्र अनंत राय बनता है। भागवत राय के बाद अनंत राय है, अनंत राय के बाद सहबल राय है। तो अनंत राय जब ये राजा बनता है, ये क्या है? ये भागवत राय का पुत्र है। तो अबुल फजल आप जानते हैं, अबुल फजल का बेटा अफजल खां, अफजल खां जो है इनको भेजा जाता है जहांगीर के द्वारा। अभी जहांगीर जो है ये शाहजहां ये जो है शासक बन चुका है जहांगीर। ओके, तो अफजल खां जो कि अबुल फजल का बेटा है, ये जहांगीर के द्वारा भेजा जाता है, ये बिहार का सूबेदार बनाकर भेजा जाता है। ओके, जब ये आक्रमण करता है अनंत राय पर तो ये आक्रमण असफल रहता है क्योंकि इसकी मृत्यु हो जाती है। ओके, तो एक चीज है कि इन्होंने टैक्स देना बंद किया लेकिन इसमें जो है कंट्रोल नहीं हो पाया। ओके, क्योंकि अफजल खां की मृत्यु हो गई, अभियान असफल हो गया। अनंत राय के बाद समय आता है सहबल राय का। तो सहबल राय को ही बलभद्र चेरो बोलते हैं, सहबल राय को ही बलभद्र चेरो बोला जाता है। अनंत राय का यह उत्तराधिकारी है और अपनी सीमा को यह काफी दूर तक फैलाया था, इन्होंने फैलाया था। जीटी रोड का जो एरिया था, चौपारण का जो एरिया था, है ना, वहां तक जो है अपनी सीमा को ये ले गया था। ये पलामू का क्षेत्र है, ये यहाँ तक जो है ले गया था। ओके, तो जीटी रोड के पास इलाके में ये जो ये जो रास्ता है, तो बंगाल के क्षेत्र से या अन्य क्षेत्रों से मुगलों का खजाना इसी रास्ते से जाता था। ठीक है, एक ये हो गया। दूसरा क्या है कि अन्य व्यापारी भी अपने खजानों को, अपने सामानों को इसी रास्ते से ले जाते थे। तो सहबल राय क्या करता था कि इन रास्तों को रोक कर, है ना, ये हमला करता था इन पर और इन खजानों को लूट लेता था। तो बहुत समय से ये चला रहा था। सहबल राय की ये जो एक्टिविटी है इसकी जानकारी जहांगीर को मिलती है। तो जहांगीर किसी तरह से जो है ये पकड़वाने के लिए सहबल राय को भिजवाता है कुछ व्यक्तियों को और सहबल राय को बंदी बनाकर जो है दिल्ली लाया जाता है। जब दिल्ली लाया जाता है सहबल राय को तो इसकी काफी क्रूरतापूर्वक जो है हत्या की जाती है, मृत्यु होती है। कैसे? इसको जो है बाघ से लड़वाया जाता है और बाघ से लड़ने के दौरान इसकी मृत्यु हो जाती है। जब यह खबर पलामू के क्षेत्र में पहुंचता है तो फिर से वहां पर विद्रोह की स्थिति उत्पन्न हो जाती है और मुगलों को वहां आसपास के क्षेत्र से जो है भगा दिया जाता है। ठीक है, इसके बाद सहबल राय के बाद जो उत्तराधिकारी है वो प्रताप राय है। प्रताप राय ये शाहजहां के समकालीन है और चेरो वंश का, देखिए चेरो वंश के दो राजा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक प्रताप राय, दूसरा मेदिनी राय। तो प्रताप राय चेरो वंश के बहुत ही शक्तिशाली राजा हैं और पुराना पलामू किला की स्थापना प्रताप राय ने ही करवाया है। अब प्रताप राय ये भी टैक्स देना बंद करता है, ये जो है टैक्स देना बंद करता है। टैक्स देना बंद क्यों करता है ये? शाहजहां जो है अभी ये शासक बन चुका है, शाहजहां जो है ये शासक बन चुका है। तो शाहजहां क्या करता है कि एक व्यक्ति है अब्दुल्ला खां, अब्दुल्ला खां को जो है ये सूबेदार नियुक्त करता है बिहार का, और ये जो क्षेत्र है पलामू का क्षेत्र, कुछ एरिया झारखंड का हो गया, अब्दुल्ला को जागीर के तौर पर दे दिया जाता है। लेकिन टैक्स जाएगा शाहजहां के पास, मुगल शासक के पास जाएगा। तो टैक्स का जो रकम है ये एक लाख छत्तीस हजार जो है, एक लाख छत्तीस हजार ये तय किया जाता है। समय के साथ शाहजहां के द्वारा ये टैक्स का रकम बढ़ाया जाता है। तो इसी के विद्रोह में प्रताप राय टैक्स देना बंद कर देता है। अब जब टैक्स देना बंद करता है तो शाहजहां जो है ये भेजता है किसको? शाइस्ता खां को। ये जो है शाइस्ता खां को भेजता है। ओके, ये बात हो रही है 1641 की, ठीक है, ये बात हो रही है 1641 की। 1641 में शाइस्ता खां जो है प्रताप राय पर आक्रमण करता है, संधि होती है। संधि क्या होती है? अस्सी हजार रुपए शाइस्ता खां को दिया जाएगा और एक फिक्स्ड अमाउंट अमाउंट जो है फिक्स किया जाता है सालाना टैक्स के लिए, और पटना में हाजिरी हाजिरी। तो ये तीन संधि है, 1641 की बात है। 1641 में संधि हुआ, लेकिन ठीक अगले साल 1642 में प्रताप राय टैक्स नहीं देता है। जब ये टैक्स नहीं देता है, शाइस्ता खां जो है अब ये चला गया है। शाइस्ता खां इतना सारा रकम लेके अब इसको वापस बुला लिया गया, ये चला गया है, तो मौका देखकर प्रताप राय फिर से जो है टैक्स देना बंद करता है। ओके, अब दूसरा जो व्यक्ति है जो सूबेदार बनता है वो है इतिकाद खां। ओके, ये अब्दुल्ला खां वाला मैंने बता दिया आपको, ठीक है। अब शाइस्ता खां के बाद बनता है इतिकाद खां, ठीक है। तो इतिकाद खां जो है अब ये क्या करता है, ये ये भेजता है, जब इनको जानकारी मिलती है कि प्रताप राय संधि के बाद भी टैक्स नहीं दे रहा है, तो ये जबरदस्त खां को भेजता है पलामू पर आक्रमण करने के लिए। जबरदस्त खां जो है काफी अच्छे से जो है अभियान चलाता है, प्रताप राय को हार माननी पड़ती है और फाइनली संधि होती है। संधि क्या होती है? एक लाख रुपए एक हाथी ये इतिकाद खां को दिया जाता है। जबरदस्त खां जिन्होंने इतिकाद खां के कहने पर प्रताप राय पर आक्रमण किया था, उनको 2000 असरफी दिए जाते हैं प्रताप राय के द्वारा। ये हो गया एनुअल टैक्स है और पटना में हाजिरी। तो ये संधि का अमाउंट आप देख रहे हैं बढ़ गया है। ओके, ये हो गया। तो अब क्या है कि प्रताप राय को ये मानना पड़ता है कि मैं मुगल के अधीन रहूंगा। इसी बीच इसके जो रिश्तेदार हैं, किसके? प्रताप राय के। तो प्रताप राय के रिश्तेदार देखते हैं कि ये बार बार इतना सारा अमाउंट दे दे रहा है, ये सक्षम नहीं है। तो इसी के कुछ संबंधी जो है विद्रोह करना स्टार्ट करते हैं और इसमें दो व्यक्ति, एक सूरत सिंह और एक सबल सिंह, ठीक है, सूरत सिंह और सबल सिंह, ये दोनों जो है मदद करता है। ये बात हो रही है तेज राय की, ठीक है, तेज राय की मदद करता है। तेज राय प्रताप राय का ही रिलेटिव है, ओके, और किसी तरह से प्रताप राय को अपदस्थ कर दिया जाता है। तो प्रताप राय जाता है किसके पास? इतिकाद खां के पास। इतिकाद इतिकाद खां बोलता है ठीक है मैं तुम्हारी मदद करूंगा, वापस से तुम्हें तुम्हारी गद्दी दिलवाने में मैं मदद करूंगा, लेकिन कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि तुम्हें एक करोड़ रुपए सालाना टैक्स देने होंगे। एक करोड़ रुपए सालाना टैक्स के बाद जो है इतिकाद खां प्रताप राय की मदद करता है। अब इतना सारा अमाउंट दिया जा रहा है तो बदले में प्रताप राय को एक हजार का मनसब दिया जाता है। मनसब आपको पता है मुगल के समय ये पोस्ट हुआ करता था, जिसके पास ज्यादा मनसब वो उतना ही पावरफुल। तो एक हजार का मनसब जो है ये प्रताप राय को दिया जाता है। प्रताप राय एक करोड़ वार्षिक टैक्स पर जो है मान जाता है और बदले में ये तेज सिंह भी कहीं कहीं लिखा रहता है और तेज राय लिखा रहता है, ठीक है, तेज सिंह लिखा रहता है कहीं कहीं, कहीं कहीं तेज राय लिखा रहता है, तो तेज राय ही होना चाहिए क्योंकि राय की प्रथा चल रही है ना। ओके, सूरत सिंह सबल सिंह मदद करता है, ठीक है, तो वापस से प्रताप राय राजा बन जाता है और फिर ये मुगल के अधीन काम करना शुरू करता है। अब प्रताप राय के बाद जो राजा बनता है वो है भोपाल राय। भोपाल राय के बाद जो राजा बनता है वो है मेदिनी राय। तो मेदिनी राय ये सबसे महत्वपूर्ण राजा है चेरो वंश का। सोलह सौ अंठावन कहीं कहीं बासठ लिखा हुआ रहता है। ओके, तो ये इसलिए दोनों ईयर यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। सोलह सौ चौहत्तर तक ये इसका शासन रहता है। ओके, और नागवंशी राजा आपको याद है रघुनाथ शाह, रघुनाथ रघुनाथ शाह पर मेदिनी राय ही आक्रमण करता है। ओके, ये बहुत ही प्रभावशाली राजा रहे हैं, खासकर अर्थव्यवस्था को लेकर। इनका जो कार्यकाल रहा है वो कृषि को लेकर स्वर्णकाल माना जाता है पलामू के क्षेत्र में। ओके, अब देखिए यहाँ पर मेदिनी राय जो है ये नया पलामू किला बनाता है। पुराना पलामू किला किसने बनाया? नींव खड़ा किया था रक्सेलों ने, लेकिन स्टैब्लिश पूरी तरह से किया गया प्रताप राय के द्वारा। ओके, अब जब मुगलों का आक्रमण होता है, दाऊद खां का भी हम लोग पढ़ेंगे, दाऊद खां का जब आक्रमण होता है तो पलामू किला इनको छोड़ना पड़ता है अपनी फैमिली के साथ। किसी तरह से अपनी और अपनी फैमिली की ये जान बचाते हैं, सरगुजा के क्षेत्र में ये शरण लेते हैं और मौका देखकर वापस आते हैं और फिर से पूरा अर्थव्यवस्था ठीक करते हैं। इनके समय की ये कहावत है, ऐसा बोला जाता है कि ऐसा कोई घर नहीं जहां न मथनी हो और ना ही मक्खन। ये मेदिनी राय के समय की कहानी है। ओके, तो हुआ क्या था, मेदिनी राय जब राजा बनता है तो शुरुआत से ही, राजा बनने के शुरुआती दौर से ही ये जो है मुगलों की अधीनता स्वीकार, मतलब अस्वीकार कर देते हैं, स्वीकार नहीं करते हैं। ओके, सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन करना होगा। राजा बना तो अधीनता स्वीकार की, ये ठीक है, स्वीकार जो है की जाती है, स्टार्टिंग में स्वीकार कर ली जाती है। और शाहजहां के अंतिम समय में ये राजा बनता है। तो शाहजहां के अंतिम समय में जब उत्तराधिकार की लड़ाई चल रही होती है, औरंगजेब युद्ध लड़ रहा होता है, तो मौका देखकर जो मेदिनी राय है वो टैक्स देना बंद कर देता है। जब औरंगजेब बादशाह बनता है, जब इनको पता चलता है कि मेदिनी राय यहाँ का एक बड़ा राजा है लेकिन वो टैक्स नहीं दे रहा है, तो ये जो है औरंगजेब मेदिनी राय पर आक्रमण करवाता है। तो आक्रमण करवाने के लिए ये बात हो रही है 1660 की। ये भेजता है दाऊद खां को। दाऊद खां जो है ये बिहार का सूबेदार है, ये गया के रास्ते हुए ये पलामू के क्षेत्र में जाता है। सबसे पहले कोठी का किला, ये कोठी का किला प्रताप राय ने ही बनवाया था, कुंडा का किला प्रताप राय ने ही बनवाया था। ओके, तो कोठी का किला सबसे पहले इसको कब्जे में लिया जाता है। फिर कुंडा का किला यहाँ का जो शासक है चुन राय, ओके, इसको मुगलों की अधीनता स्वीकार करनी पड़ती है और इस्लाम धर्म भी कबूल करना पड़ता है जिंदा रहने के लिए। तो जब इस बात की जानकारी मेदिनी राय को होती है तो मेदिनी राय इनके भाई जिनका नाम है सुरवर राय, उनको कहता है, उनको भड़काता है और सुरवर राय के कहन, सुरवर राय के द्वारा चुन राय की हत्या कर दी जाती है। खैर, ये दोनों जो है दाऊद खां के कब्जे में आ गया है। अब धीरे धीरे जो दाऊद खां ये मेदिनी राय की तरफ आगे बढ़ता है। ओके, तो आगे बढ़ने के दौरान जो जगह आता है उस जगह का नाम है तरहसी। तरहसी में दाऊद खां पहुंचता है। तो जैसे यहाँ पर पहुंचता है, देखिए मेदिनी राय जो है ये पूरी तरह से अर्थव्यवस्था को चलाने वाला व्यक्ति है, अपने लोगों को सोचने वाला व्यक्ति है, तो ये नहीं चाहता है कि युद्ध हो, तो किसी तरह से ये युद्ध रोकने की कोशिश करता है। तो जब पलामू किला के नजदीक तरहसी में ये दाऊद खां पहुंचता है तो मेदिनी राय संदेश भिजवाता है, भिजवाता है, ये बोलता है कि मैं संधि करने के लिए तैयार हूं, मैं युद्ध नहीं चाहता। ओके, तो कंडीशंस क्या है आप मुझे बताइए। तो दाऊद खां इस मैसेज को, अब ये रुक जाता है, आगे नहीं बढ़ता है, इस मैसेज को पहुंचाता है औरंगजेब, क्योंकि औरंगजेब के कहने पर ही तो ये आक्रमण कर रहा है। तो औरंगजेब तक ये मैसेज पहुंचवाता है और रिप्लाई का वेट करता है। ओके, इसी बीच क्या होता है, दाऊद खां का जो काफिला है इस पर चेरो वंश के कुछ लोगों ने, चेरो वंश के कुछ लोग हमला करता है। तो दाऊद खां को यह लगता है कि ये मेदिनी राय की साजिश है, हम लोगों को रुकवा कर हम पे हमला करने का, और फिर ये आगे बढ़ते हैं मेदिनी राय पर हमला करने के लिए। इसी बीच औरंगजेब का जो फरमान है, रिप्लाई है, वो वापस आता है और ये पता चलता है कि मेदिनी राय अगर इस्लाम धर्म कबूल करता है और हमारी अधीनता स्वीकार कर लेता है तो हम लोग इसे राजा बने रहने देंगे, इसे नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। जब मेदिनी राय को ये पता चलता है कि मुझे इस्लाम धर्म कबूल करना है तो ये मना कर देता है और युद्ध करने के लिए तैयार हो जाता है। ओके, अब युद्ध होगा तो दाऊद खां, देखिए ये तो मुगल है ना, काफी ज्यादा पावरफुल है, तो दाऊद खां जो है ये आक्रमण करता है मेदिनी राय पर, और आक्रमण इस तरह से करता है कि मेदिनी राय को जो है ये जगह छोड़कर जाना पड़ता है। स्टार्टिंग में सबसे पहले पुराना पलामू किला को कैप्चर किया जाता है। ओके, तो यहाँ से जो है मेदिनी राय अपने फैमिली के साथ नया पलामू किला शिफ्ट होता है। यहाँ भी आक्रमण किया जाता है, अपने फैमिली को किसी सेफ जगह भिजवा कर खुद जो है सरगुजा की ओर चला जाता है और ये दोनों जो है दाऊद खां के कब्जे में आ जाता है। तो ये बहुत ही बड़ा अभियान था, ये जो है बहुत ही बड़ा अभियान था। ये बात हो रही है 1660 की, बहुत ही बड़ा अभियान था। अब क्या होता है कि दाऊद खां ये क्या करता है, पलामू विजय स्मृति के उपलक्ष्य में इतना बड़ा अभियान जो है दाऊद खां ने जीता है, तो इस उपलक्ष्य में एक मस्जिद का निर्माण करवाता है ये पलामू किला में। पलामू में एक मस्जिद का निर्माण करवाता है और वापस लौटते समय आपको याद होगा मेदिनी राय ने जब रघुनाथ शाह पर आक्रमण किया था तो नागपुरी दरवाजा साथ लाकर पलामू किला में लगवा दिया। इसी नागपुरी दरवाजा को दाऊद खां अपने साथ ले जाता है पटना। ओके, अब इससे खुश होकर, इसके अभियान से खुश होकर औरंगजेब क्या करता है, दाऊद खां को सबसे पहले तो पचास हजार रुपए नगद इनाम दिए जाते हैं। उसके बाद औरंगाबाद के तीन क्षेत्र अमछा, मनोस और गो, ये तीन क्षेत्र दे दिए जाते हैं औरंगजेब के द्वारा, किसको, दाऊद खां को। ठीक है, अब दाऊद खां ये चला गया।
दाऊद खां जो है पलामू के क्षेत्र से ये चला गया और ये जो क्षेत्र है इसका फौजदार बनाया जाता है मनकली खां को। किसको? मनकली खां को, ठीक है। फौजदार कहने का मतलब है कि सैनिकों को रखना है और उन सैनिक का जो हेड है वो मनकली खां है, ओके। तो मनकली खां को रखा जाता है। समय के साथ मनकली खां को जो है वापस बुला लिया जाता है। जैसे ही मेदिनी राय को पता चलता है, मेदिनी राय शांत नहीं बैठा हुआ है, ये मौके की तलाश में। तो जब ये मौका देखता है कि यहाँ पर जो है मुगलों का जो पकड़ है वो थोड़ा सा कम हो गया है, ये वा, वापस से आता है, आक्रमण करता है और इसे पूरा पलामू जो है अपने कब्जे में ले लेता है, ओके। और फिर से इस क्षेत्र को पहले की तरह स्टैब्लिश करता है, पहले की तरह जो है खुशहाल बनाता है। तो ये जो है एक न्यासी राजा कहलाता है और इनके शासनकाल को, मेदिनी राय के शासनकाल को जो है स्वर्ण युग, खासकर कृषि के लिए स्वर्ण युग जो है माना जाता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। मेदिनी राय की जो मृत्यु होती है ये 1674 में हो जाती है, 1674 में हो जाती है। मेदिनी राय के बाद रुद्र राय आते हैं, फिर दिक्पाल राय आते हैं, फिर साहेब राय आते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं साहेब राय को। तो साहेब राय जो हैं ये औरंगजेब की मृत्यु के बाद टैक्स देना बंद कर देता है और 1716 में जब इसकी डेथ हो जाती है तो साहेब राय के बाद रणजीत राय जो है राजा बनता है। रणजीत राय जब राजा बनता है, ठीक है, देखिए ये टैक्स देना बंद करता है, मुगलों का आक्रमण होता है, लेकिन अब मुगल कमजोर हो चुके हैं तो टैक्स वापस से स्टार्ट होता नहीं है, ये बंद ही रहता है, ओके। अब क्या होता है कि साहेब राय के बाद जो राजा बनता है वो है रणजीत राय। मैं एक बार चेक कर लूं सब ठीक तो चल रहा है ना, ओके, एवरीथिंग इज ओके। चलिए, तो रणजीत राय जब ये राजा बनता है तो ये जो है साहेब राय का उत्तराधिकारी है और इन्हीं के समय ये मुगलों के अधीन, मुगलों के साथ काम करता है। इन्हीं के समय की घटना है जब यदुनाथ शाह ने टैक्स देना बंद किया था तो सरबुलंद खां जो है ये यदुनाथ शाह पर आक्रमण करता है। 1 लाख रुपए जो है टैक्स देने के लिए बात कही जाती है, संधि होती है। तो इस अभियान में रणजीत राय ने सरबुलंद खां की मदद की थी, ओके। ये चीज आपको याद रखना है। रणजीत राय ने मदद किया और यदुनाथ शाह का जो क्षेत्र था, टोरी परगना का क्षेत्र, वो अपने अधीन ले आता है 3 वर्षों के लिए। 1719 की ये घटना है, ठीक है, ये चीज हो गया। और इसमें रामगढ़ के राजा के द्वारा भी मदद किया गया था, ठीक है। अब रणजीत राय राजा है, इसी का एक संबंधी आता जिसका नाम है जय कृष्ण राय। तो जय कृष्ण राय जो है अपने दीवान जिनका नाम है अमर सिंह, तो अमर सिंह ठकुराई के द्वारा जो है रणजीत राय पर हमला करवाता है। कौन? जय कृष्ण राय, और इसकी हत्या करवा देता है और खुद राजा बन जाता है। ये बात हो रही है जय कृष्ण राय की, ओके।
तो जय कृष्ण राय जो है अपने दीवान अमर सिंह के द्वारा जो है रणजीत राय की हत्या करवाता है और खुद राजा बन जाता है। जब ये राजा बनता है, जब ये राजा बनता है तो टैक्स जो है बहुत ही कम देता है। टैक्स या तो नहीं कह सकते हैं, नहीं के बराबर ही देता है। तो जब ये टैक्स नहीं देता है तो उस समय फखरुद्दौला होता है जो कि बिहार का सूबेदार है। ओके, फखरुद्दौला जो है ये बिहार का सूबेदार है, ये आक्रमण करना चाहता है लेकिन अभियान सफल नहीं हो पाता है। किसी तरह से ये अभियान को आगे बढ़ाता है और फिर फाइनली पांच हजार सालाना टैक्स पर बात होती है। जयकृष्ण राय जो है पांच हजार सालाना टैक्स देगा। ओके, ये हो गया। इसके बाद, इसके बाद जो है जयकृष्ण राय ये हिदायत अली खां, हिदायत अली खां है, कौन है ये? ये जैनुद्दीन खां का सैन्य अधिकारी है। ठीक है, तो हिदायत अली खां जो है जैनुद्दीन खां का सैन्य अधिकारी है। ये रामगढ़ के राजा, ये विष्णु सिंह है, दलेल सिंह के बाद हम लोग पढ़ेंगे विष्णु सिंह, अभी रामगढ़ राजा आएगा। तो रामगढ़ राजा पर आक्रमण करता है। इस आक्रमण पर जयकृष्ण राय जो है हिदायत अली खां की मदद करता है, हिदायत अली खां की जो है मदद करता है। ओके, और हिदायत अली खां मौका देखकर वापस से जयकृष्ण राय पर भी हमला कर देता है। ओके, इस तरह से ये चलता रहता है और यही कारण है कि जय कृष्ण राय का जो शासन रहा है इसको षड्यंत्र का अखाड़ा बोला जाता है। ये जो पलामू का क्षेत्र है इसके दक्षिण वाले क्षेत्र में चेरो वंश का राज था पूरी तरह से, और ऊपर वाला जो पार्ट बच जाता नॉर्थ वाला, इसमें समय के साथ कभी मुगल कभी राजपूत है ना, रक्सेलों का इस तरह से जो है शासन चेंज होता रहता है। ठीक है, मेनली जो शासन रहा है वो साउथ वाले क्षेत्र में रहा है। ठीक है, ये था जय कृष्ण राय। इसके बाद हम लोग देखते हैं सिंह वंश। तो सिंह वंश जो है इसकी जो जानकारी हमें मिलती है ये वंश प्रभा से मिलती है, वंश प्रभा से जानकारी मिलती है। और ये जिस स्थान में रहे उसको सिंहभूम बोलते हैं। हालांकि जब हो जनजाति की आप बात करेंगे तो हो जनजाति के अनुसार जो सिंहभूम नाम पड़ा है इस क्षेत्र का, ये इनके देव, इनके भगवान जो हैं सिंहबोंगा, इनके नाम पर पड़ा है। ओके, खैर हम लोग वंश प्रभा के अनुसार चलते हैं। तो वंश प्रभा के अनुसार ही पता चलता है कि राजस्थान के राठौर राजपूत के वंशज हैं ये, और ये जो है ये सातवीं सदी में झारखंड के क्षेत्र में आए थे। तो जब झारखंड के क्षेत्र में ये आते हैं तो स्टार्टिंग में नागवंश के अधीन ये काम करते हैं। ओके, इसकी दो शाखा है, पहली शाखा, दूसरी शाखा। पहली शाखा की स्थापना काशीनाथ सिंह के द्वारा किया गया और इन्होंने ही पोढ़ा, पोरहाट, पोरहाट राज्य की स्थापना की। दूसरी शाखा जो है ये दर्पना, दर्पनारायण सिंह के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया था। ठीक है, तो जो पहली शाखा है, पहली शाखा जो है यहाँ पर ये मैंने बता दिया कि सातवीं सदी में इनका आगमन होता है 693 एडी में, ये वंश प्रभा से जानकारी मिलती है। और हो जनजाति के अनुसार सिंह बोंगा के कारण सिंहभूम का नाम पड़ा है। ओके, ये हो गया। अब जो पहली शाखा है इसके संस्थापक कौन है? काशीनाथ सिंह हैं, जिन्होंने पोड़हाट राज्य की स्थापना की है। आठवीं से तेरहवीं सदी इनका शासन रहता है। सातवीं सदी भी कह सकते हैं। सातवीं सदी इसलिए नहीं कहा जाता क्योंकि स्टार्टिंग में जब ये आए थे 693 में आए थे, तो स्टार्टिंग के कुछ साल ये नागवंश के अंतर्गत रहकर काम करते हैं, तो उस समय इन्होंने अपना जो है राज्य इस्टेब्लिश नहीं किया था, इसलिए आठवीं सदी लिखा जाता है। तो इन, इस समय में तेरह राजा हुए पहली शाखा में। ओके, और इसी समय जब सिंहवंश का आगमन होता झारखंड के क्षेत्र में, तो सरक जनजाति और भुइयां जनजाति, इन लोगों की संख्या काफी ज्यादा होती है, लेकिन इनको हटाकर जो है इस क्षेत्र पर कब्जा करता कौन? सिंहवंश, और फिर जो है अपने वंश की स्थापना करता है। ठीक है, ये बात हो रही है पहली शाखा की। पहली शाखा उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। दूसरी शाखा जो है ये दर्प नारायण सिंह के द्वारा स्टार्ट किया जाता है। कब? 1205 में। दर्प नारायण के बाद युधिष्ठिर आता है। युधिष्ठिर, युधिष्ठिर के बाद जो है काशीराम सिंह। ये काशीराम सिंह अलग है, काशीनाथ सिंह अलग है, काशीराम सिंह अलग है। ठीक है, काशीनाथ सिंह ने फर्स्ट पहली शाखा की स्थापना की और पोड़हाट राज्य की स्थापना की। काशी काशीराम सिंह जो है पोड़हाट को अपना कैपिटल बनाता है। ओके, ये हो गया बनाई के क्षेत्र में। ठीक है, इसके बाद आते हैं अच्युत सिंह। तो ये जो है अपनी कुल देवी के रूप में पौरी देवी की स्थापना करते हैं। ये हो गया। अच्युत सिंह के बाद आते हैं त्रिलोचन सिंह, और त्रिलोचन सिंह के बाद आते हैं अर्जुन सिंह प्रथम। अर्जुन सिंह के नाम के बहुत सारे व्यक्ति हैं, जगन्नाथ सिंह के नाम से भी बहुत सारे व्यक्ति आएंगे। तो अर्जुन सिंह प्रथम ये वही व्यक्ति हैं जो कि अपने कुछ समर्थकों के साथ तीर्थ यात्रा जाते हैं कहाँ? बनारस। वहां पर इनको जो है बंदी बना लिया जाता है लौटते समय, और बंदी बनाकर कहाँ लाया जाता है? कटक। बाद में इनको छोड़ दिया जाता है। ओके, अर्जुन सिंह प्रथम के बाद जो राजा बनता है वो है जगन्नाथ सिंह द्वितीय। तो जगन्नाथ सिंह जो द्वितीय है इसको जगन्नाथ सिंह भी बोला जाता है। काफी ज्यादा क्रूर, विलासी, निर्दयी है ये, और इनके समय में भुइयां जनजाति के लोगों का विद्रोह हुआ था, काफी ज्यादा अत्याचार किया जा रहा था इन पर, इसी कारण से विद्रोह हुआ था। फिर बहुत सारे राजा आए, है ना, महिपाल सिंह, काशीराम सिंह, छत्रपति सिंह, अर्जुन सिंह फिर से आए। फिर आते हैं जगन्नाथ सिंह। तो जगन्नाथ सिंह जब राजा बनता है, इनके दो बेटे, एक पुरुषोत्तम सिंह और एक विक्रम सिंह। ठीक है, तो पुरुषोत्तम सिंह जब इनकी पत्नी गर्भवती होती है, जब अर्जुन सिंह का जन्म होता है, उसी समय जब इनका जन्म होता है पुरुषोत्तम सिंह की मृत्यु हो जाती है। ओके, तो अब इसका जो लालन पोषण है इसमें बहुत ही बड़ा योगदान देखने को मिलता है विक्रम सिंह का। ओके, इनके जो चाचा है, अर्जुन सिंह के जो चाचा है विक्रम सिंह, जब अर्जुन सिंह बड़ा होता है तब इनको पता चलता है क्या क्या मिला है। तो इनको जागीर के तौर पर आ, सिंहभूम पीर, जो कि बारह गाँव का जागीर है, ये मिलता है। बहुत ही बड़ा क्षेत्र होता है। तो ये जो सिंहभूम पीर है, ये अर्जुन सिंह क्या करता है, ये दे देता है विक्रम सिंह को, अपने चाचा को। और इसी से विक्रम सिंह जो है सरायकेला की स्थापना करता है और पहले से जो खरसावां स्टैब्लिश था वहां तक अपने क्षेत्र को बढ़ाता है। ओके, ये आपको याद रखना है। फिर अब क्या होता है, अच्छा यहाँ पर एक चीज आपको याद रखना है कि सिंह वंश में एक राजा हुए थे रणजीत, रणजीत सिंह। तो ये जो है मुगलों की अधीनता स्वीकार करते हैं और ये मानसिंह के अंगरक्षक दल में शामिल होते हैं। तो कभी क्वेश्चन आ जाए तो रणजीत सिंह का नाम आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। फिर ये अर्जुन सिंह के बाद आते हैं पुरुषोत्तम सिंह, इसके बाद आते हैं सॉरी पुरुषोत्तम सिंह के बाद आते हैं अर्जुन सिंह, अर्जुन सिंह के बाद आते हैं अमर सिंह, अमर सिंह के बाद आता है जगन्नाथ सिंह चतुर्थ। ओके, अमर सिंह के बाद आता है जगन्नाथ सिंह चतुर्थ। ये वही व्यक्ति है जिनके समय में अंग्रेजों का आगमन होता है सिंहभूम के क्षेत्र में सत्रह सौ सड़सठ में। इस समय क्या है, हो जनजाति का जो क्षेत्र है काफी ज्यादा बड़ा है, तो जगन्नाथ सिंह इन पर जो है अधिकार जताना चाहता है, इनके क्षेत्र को अपने अधीन लाना चाहता है। इस समय क्या था कि ये टैक्स नहीं देते थे, राजा को टैक्स नहीं देते थे। हाँ, जब मन किया अनाज काफी ज्यादा हो गया, ये खुशी से मतलब गिफ्ट के तौर पर ये देते थे अनाज वगैरह, लेकिन जबरदस्ती टैक्स वसूला नहीं जाता था। तो जगन्नाथ सिंह का ये था कि टैक्स दिया जाए और इनका क्षेत्र मेरे अंदर आ जाए, और यही कारण है कि ये जो है आ, कोशिश करते हैं। फिर हो जनजाति का विद्रोह होता है, ये मदद लेते हैं दर्पनाथ शाही जो कि नागवंशी राजा, लेकिन ये असफल रहते हैं। फिर अंग्रेजों की मदद ये लेता है और अंग्रेज इसी कारण से सत्रह सौ सड़सठ में प्रवेश करते हैं इस क्षेत्र में। ओके, ये हो गया। तो यहाँ पर थोड़ा सा अंग्रेजों के लिए हमें पढ़ना होगा। सिंहभूम में तीन प्रमुख राज्य हैं, एक ढालभूम है, एक पोरहाट है और एक कोल्हान है। तो ढालभूम जो है यहाँ पर ढालवंश का शासन था और ऐसा माना जाता है कि धोबी जनजाति के द्वारा ही ढालवंश की स्थापना की गई थी। नरबलि की प्रथा देखने को मिलती है। रंकनी देवी जो कि इनकी कुल देवी है, नरबलि होता था उनके समक्ष, ये आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा, मैंने बताया भी है। और बेंगलुरु के अनुसार एक ब्राह्मण कन्या से शादी करके ढालवंश के व्यक्ति ने जो है इस जब ब्राह्मण कन्या से शादी होती है, जो बच्चे का जन्म होता है, वही आगे चलकर जो है ढालवंश की स्थापना करता है। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद है इसके बाद है ढालभूम में जो अंग्रेज अधिकारी हैं कैप्टन फर, फर्ग्यूसन। तो फर्ग्यूसन के लीडरशिप में आक्रमण होता है। तो जो राजा होता है ढालभूम में, वैकुंठ ढाल नाम होता है, तो वो अधीनता स्वीकार करने से मना कर देता है। दोनों में युद्ध होता है और वैकुंठ ढाल सोचता है कि किसी भी हाल में ये जो किला है मेरा, ये अंग्रेजों के हाथ नहीं आना चाहिए, ये शासन इनके हाथ नहीं आना चाहिए। तो उस महल में वैकुंठ ढाल के द्वारा जो है आग लगा दिया जाता है। उस जलते हुए महल पर अंग्रेजों ने कब्जा किया। उसके बाद उस राजा का जो भतीजा था, क्या नाम है, जगन्नाथ ढाल, इसको राजा बनाया जाता है। कंडीशन यही होता है कि तुम टैक्स दोगे और अंग्रेजों के अधीन रहोगे। ये बात हो रही है सत्रह सौ सड़सठ में। इसी साल, एक साल होने के पहले ही जगन्नाथ ढाल जो है ये टैक्स देने से मना कर देता है। जब अंग्रेजों को इस बात की जानकारी होती है तो फिर इसका एक चचेरा भाई है नीमू ढाल, इसको राजा बनाया जाता है। ओके, बस इसी के कारण जगन्नाथ ढाल और बाकी जो व्यक्ति हैं इस राज्य के, उनके साथ मिलकर ये ढाल विद्रोह करते हैं। फाइनली दस सालों के बाद जो है सत्रह सौ सतहत्तर में इनको वापस से राजा बनाया जाता है। ये हम लोग विद्रोह में और अच्छे से पढ़ेंगे। देखिए ये जो है क्षेत्रीय राजवंश और साथ में जब आप पढ़ेंगे विद्रोह तो काफी कुछ सीखने को मिलेगा। तीन टॉपिक मैंने बताया, साथ में पढ़ना है आपको, ये क्षेत्रीय राजवंश, उसके बाद विद्रोह और उसके बाद जो है अंग्रेजों का प्रवेश, ये तीन साथ में पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद पोरहाट का जो क्षेत्र है, तो पोरहाट में अंग्रेजों का जो आक्रमण होता है दो कारण से, एक तो ये कि उड़ीसा से नमक का व्यापार जो है ये लोग कर रहे थे, उस पर ये रोक लगाना चाह रहे थे, पहला चीज। दूसरा, ये सड़क मार्ग की स्थापना करना चाह रहे थे, एक संबलपुर से बंगाल और दूसरा कटक बनारस। तो ये सड़क मार्ग की स्थापना के लिए पोरहाट, ये पोरहाट से होकर गुजरता, इसीलिए इस पर आक्रमण करना चाह रहा था अंग्रेज। और उड़ीसा से नमक का व्यापार इसी रास्ते से होकर हो रहा था। तो ये दो मेन कारण है। तो उस समय जो पोरहाट का पोरहाट का जो राजा था वो था घनश्याम सिंह। तो घनश्याम सिंह बोलता है ठीक है आप आइए, मैं आपकी अधीनता स्वीकार करूंगा, लेकिन मेरी तीन कंडीशन है। क्या तीन कंडीशन है? पहला ये है, सरायकेला पर अधिकार मेरा होना चाहिए। सरायकेला का एक राजा है जिसका नाम है अभिराम सिंह। उसने क्या किया, मेरी या हमारी जो कुल देवी है पौरी देवी की प्रतिमा वो अपने साथ ले गया और इसी कारण से हमारे साथ जो है अच्छी घटनाएं नहीं हो रही हैं। तो ये पौरी देवी की प्रतिमा चाहता है। तीसरा, हो जनजाति पर संप्रभुता हासिल करना चाहता है। कौन? घनश्याम सिंह। अंग्रेज बोलता है ठीक है, इसको छोड़कर बाकी दोनों पर हम मानते हैं। मतलब इसको जो है इग्नोर किया गया। क्यों इग्नोर किया गया? सरायकेला के जो व्यक्ति हैं वो हमेशा से अंग्रेजों के समर्थक रहे हैं। ओके, तो इस कारण से पहला छोड़कर बाकी दोनों कंडीशन जो है फुलफिल किया गया। ओके, इसके बाद जो है कोल्हान का क्षेत्र है। तो कोल्हान का क्षेत्र जो है इसमें पोरहाट के जो राजा थे तो उनके कहने पर हो लोगों पर आक्रमण किया जाता है। अठारह सौ बीस आपको याद होगा, मेजर रबसेज चाईबासा जो कि रोरो नदी के तट पर है, वहां पर युद्ध होता है और इसमें हो जनजाति को हार माननी पड़ती है, टैक्स देने के लिए मजबूर हो जाते हैं और फिर से इनको चिंगारी की जरूरत होती है, फिर से एक प्लेटफॉर्म की जरूरत होती है कि ये फिर से अंग्रेजों के विरुद्ध खड़ा हो सके और इनको मौका मिलता है अठारह सौ इकतीस के कोल विद्रोह में। ओके, ये हम लोग पढ़ेंगे विद्रोह में अच्छे से। तो ये कोल्हान का क्षेत्र है, इसमें भी अंग्रेजों का कब्जा हुआ पोरहाट के राजा के कारण। ओके, इसके बाद देसी रियासत में एक आता है सरायकेला। तो सरायकेला के लिए आपको पता होना चाहिए कि इसकी स्थापना अर्जुन सिंह के चाचा विक्रम सिंह के द्वारा किया गया था और इसके जो राजा है अभिराम सिंह, ये अंग्रेजों के समर्थक थे। इसके लास्ट राजा हुए प्रताप, प्रताप सिंह देव। ओके, 1803 में जब एंग्लो मराठा वार हुआ था तो सरायकेला के राजाओं ने अंग्रेजों की मदद की। 1820 में तमाड़ का जो विद्रोही नेता था रुदन मुंडा, उनको इनकी मदद से ही पकड़ा गया था। अठारह के विद्रोह में जो है सरायकेला के लोगों ने, सरायकेला के राजाओं ने अंग्रेजों का साथ दिया था। ओके, इसके बाद है मानभूम का मानवंश। तो मानभूम का जो मानवंश है, इसका जो शासन है ये हजारीबाग और मानभूम के क्षेत्र में था। इसकी जो जानकारी मिलती है दो चीजों से मिलती है। एक तो दूध पानी शिलालेख है जो कि आठवीं सदी का है, दूसरा गोविंदपुर शिलालेख है जो कि चौदहवीं सदी का है। ओके, तो दूध पानी शिलालेख जो है ये हजारीबाग में प्राप्त हुआ है, गोविंदपुर शिलालेख जो है ये धनबाद में मिला है और इसे लिखा है किसने? कवि गंगाधर ने। इससे इसकी जानकारी मिलती है। तो मानवंश के जो राजा हुआ करते थे काफी ज्यादा क्रूर, अत्याचारी हुआ करते थे। ओके, इस समय इस क्षेत्र में सबर जनजाति के लोग रहते थे और इनकी क्रूरता से परेशान होकर इन्होंने पलायन करना शुरू कर दिया। हालांकि इसके अंतर्गत ही पंचेत का क्षेत्र आता था, लेकिन ये पंचेत में चले गए। ठीक है, और दसवीं सदी में यहाँ के स्थानीय लोगों ने भूमिज स्वराज्य आंदोलन चलाया था। ठीक है, पंचेत मानभूम के अंतर्गत ही आता, लेकिन सबसे बड़ा राज्य था पंचेत जो है मानभूम का सबसे बड़ा राज्य था। और जिस तरह से फनी मुकुट राय की आपने कहानी सुनी है, उसी तरह से पंचेत की कहानी है। पंचेत की कहानी भी जो है उसी तरह से है। कहने का मतलब काशीपुर का जो राजा था, काशीपुर का राजा अपनी पत्नी के साथ दक्षिण भारत की ओर जाता है और झारखंड के क्षेत्र से होते हुए जाता है। तो बीच में अरुण वन का क्षेत्र आता है, वहीं पर जो है एक बच्चे का जन्म होता है इनकी पत्नी से, और वही संजोग होता है कि दोनों की मृत्यु हो जाती है। और इस बच्चे के पालन पोषण में एक गाय का बहुत बड़ा योगदान है, कपिला नामक गाय का बहुत बड़ा योगदान है। और यही बच्चा बड़ा होकर पंचेत राज्य की स्थापना करता है और अपने राज चिन्ह को कपिला गाय की पूंछ के रूप में रखता है और ये जो राजा कहलाता है गोमुखी राजा कहलाता है। ओके, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर आपको ये जानना है कि पंद्रह सौ नब्बे में, पंद्रह सौ नब्बे में जब मानसिंह, मानसिंह कौन है? ये अकबर का सेनापति है। ठीक है, ये तो हो गया ना। जब ये मिदनापुर जा रहा था पंचेत के राज्य से होते हुए, पंद्रह सौ नवासी याद है, पंद्रह सौ नवासी में भागवत राय पर आक्रमण किया जाता है। पंद्रह सौ नब्बे में जो है भागवत राय अधीनता स्वीकार कर लेता। जब ये वापस जाता है मिदनापुर होते हुए, मिदनापुर जाता है तो हजारीबाग और मानभूम होते हुए जाता है, तो बीच में आता है पंचेत। तो पंचेत में यहाँ पर यह कुछ समय ठहरता है, यहाँ पर एक किला का निर्माण करवाता है। ओके, जहांगीर किला आपने पढ़ा, अनंत सिंह पर आक्रमण करवाता अफजल खां के द्वारा, लेकिन असफल रहता है। उसी अफजल खां का आक्रमण होता है पंचेत में। ओके, तो ये दो चीज आप याद रखिएगा।
ठीक है, पंचेत के एक राजा हुए थे जिनका नाम है वीर नारायण सिंह। ठीक है, वीर नारायण सिंह। वैसे तो मुगलों की अधीनता पहले से ही चल रही है, टैक्स भी ये लोग देते थे, लेकिन नियमित रूप से अधीनता इनके अंदर जो आ गया मुगलों के अंदर, तो ये राजा वीर नारायण सिंह के आया। ओके, राजा वीर नारायण सिंह के समय आया। तो ये आप याद रखिएगा, समय के साथ अलग अलग राजवंश अलग अलग जमींदारों का उदय होता चला गया और फिर अलग अलग पार्ट में मानभूम जो है टूटता गया। ठीक है, तो हजारीबाग अब आते हैं। हजारीबाग में, हजारीबाग का जो क्षेत्र है इसमें बहुत सारे राजवंश थे। समय कितना हुआ है? ओके, एक घंटा बीस मिनट। लगातार मैं बोल रहा हूँ इसलिए ये कंप्लीट हो रहा है, लगातार मैंने बोला है। तो हजारीबाग जो है इसके बहुत सारे राजवंश हैं, छै, चंपा, खड़गडीहा, रामगढ़, कुंडा, कैंदी। ओके, ये सब चतरा वाला इलाका हो गया, ये हजारीबाग वाला इलाका हो गया, ये गिरिडीह वाला इलाका हो गया, ये हजारीबाग रामगढ़ वाला इलाका हो गया। इसमें सबसे शक्तिशाली जो था वो रामगढ़ था, सबसे शक्तिशाली जो था वो रामगढ़ था। ठीक है, मैंने बताया कि मिदनापुर जाने के क्रम में जो मानसिंह है वो हजारीबाग मानभूम होकर गुजरता है और इसी दौरान जो है मानसिंह क्या करता है, पंचेत राज्य में एक किला का निर्माण करवाता है। उसी तरह से हजारीबाग में तेलकुप्पी का जो मंदिर है उसका निर्माण करवाता है। ठीक है, ये चीज आपको याद रखना है। अब आते हैं हम लोग रामगढ़ में। रामगढ़ बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, रामगढ़ जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रामगढ़ के लिए आपको ये जानना है कि बागदेव और सिंहदेव ये दोनों भाई थे। ये दोनों नागवंशी दरबार में रहते थे, नागवंश के दरबार में रहते थे। मतभेद हो जाने के कारण ये अपने नए वंश की स्थापना करते हैं, नए राजवंश की स्थापना करते हैं, जिसका नाम है रामगढ़। ओके, तो रामगढ़ की स्थापना होती है तेरह सौ अड़सठ में और जो कैपिटल राजा जो बनता है वो होता है बाघदेव। ओके, बाघदेव राजा बनता है। तो बाघदेव क्या करता है, सबसे पहला कैपिटल रखता है सिसिया, बाद में सिसिया को चेंज करके उर्दा किया जाता है। ये दोनों ही बाघदेव के द्वारा किया जाता है। ठीक है, बाघदेव के द्वारा किया जाता है। अब उर्दा के बाद जो राजधानी बनता है वो होता है बादम। तो बादम ये हेमंत सिंह के द्वारा जो है बनाया जाता है। रीजन वही है, उर्दा से बादम करने का रीजन वही है कि मुस्लिम आक्रमणकारियों के ये मार्ग में आता था। बादम ये राजधानी बन गया। हेमंत सिंह के बाद जो राजा राजा बनता है वो है दलेल सिंह। तो जब दलेल दलेल सिंह राजा बनता है तो बादम से ये राजधानी कहाँ ले जाता है, रामगढ़ में। और खोटा के बहुत बड़े जो है ये ज्ञाता माने जाते हैं दलेल सिंह। ठीक है, ये हो गया, ये रामगढ़ राजधानी हो गया। अब आगे देखते हैं, देखिए दलेल सिंह जो है, <clears throat> यहाँ समझना ध्यान से, दलेल सिंह जो है ये रामगढ़ का राजा है।
छह राज्य हजारीबाग के अंतर्गत ही आता था। छह राज्य का जो राजा है ये है मगर सिंह। तो दलेल सिंह छह राज्य के राजा पर आक्रमण करता है, मगर सिंह को मार देता है और इसे अपने कब्जे में ले लेता है। ओके, आगे चल करके मगर सिंह का जो बेटा है रणबस्त खां, ये दलेल सिंह पर आक्रमण करता है क्योंकि इसने इसकी पिता की हत्या की है और इसका राज्य सिंहासन छीन लिया है। तो रणबस्त खां ये वापस से आक्रमण करता दलेल सिंह पर, अटैक करता है, अपने राज्य को वापस ले लेता है। दलेल सिंह का जो बेटा है विष्णु सिंह, अब ये आक्रमण करता है रणबस्त खां पर और छह राज्य को वापस ले लेता है। रणबस्त खां का जो बेटा है <clears throat> महिपत खां, ये फिर अटैक करता है विष्णु सिंह पर। महिपत खां जो है ऐसे ही आक्रमण नहीं करता है। यहाँ पर क्या हो रहा था देखिए, फिर से समझिए। दलेल सिंह ने आक्रमण किया मगर सिंह पर, मगर सिंह का बेटा रणबस्त खां ये आक्रमण करता दलेल सिंह पर, दलेल सिंह का बेटा विष्णु सिंह ये आक्रमण करता रणबस्त खां पर, रणबस्त खां का बेटा महिपत खां, महिपत खां आक्रमण करता है विष्णु सिंह पर। लेकिन ऐसे नहीं, कैसे? महिपत खां क्या करता है, दो तीन लोगों को जमा करता है। एक तो इटखोरी का राजा है शत्रुघ्न सिंह, ठीक है, दूसरा टेकारी का जो जमींदार है सुंदर सिंह। ओके, तो इन दोनों को जमा करता है और इनकी मदद से विष्णु सिंह पर आक्रमण करता है, विष्णु सिंह को बंदी बना लेता है। अब ये पावरफुल हो गया ना, तो विष्णु सिंह को बंदी बना लेता है। तो फाइनली विष्णु सिंह को दस हजार रुपए देने पड़ते हैं सुंदर सिंह को, तब जाके इनको रिहा किया जाता है। ओके, विष्णु सिंह काफी जो है शक्तिशाली राजा था। ओके, तो विष्णु सिंह जब रिहा होता है तो बाद में अब क्या करता है कि ये जो बंगाल के नवाब हैं उनकी उपेक्षा करना स्टार्ट कर देता है, टैक्स देने से ये मना कर देता है। ओके, तो अलीवर्दी खां, फिर समय के साथ मीर जाफर, मीर कासिम, ये लोग जो है बनते हैं। ठीक है, तो हिदायत अली खां आपको याद होगा, हिदायत अली खां का आक्रमण होता है। तो हिदायत अली खां का जो है आक्रमण होता है इस पे विष्णु सिंह पर, और बारह हजार रुपए जो है दिए जाते हैं। ये सब आपको पता होगा, ठीक है, नहीं पता तो सुन लीजिए। ये हिदायत अली खां जो आक्रमण करता है विष्णु सिंह पर, क्यों? क्योंकि ये उपेक्षा करने लगता है किसकी, बंगाल के नवाबों का टैक्स देने से मना करता है। तो फिर हिदायत अली खां जब आक्रमण करता है, बारह हजार रुपए पर जो है इनकी संधि होती है। अब विष्णु सिंह का जो बेटा है, सॉरी विष्णु सिंह का जो भाई है मुकुंद सिंह, ये भाई है, ठीक है, ये इसका बेटा नहीं है। तो मुकुंद सिंह जब राजा बनता है तो ये भी जो है अंग्रेजों की अधीनता ये इससे मना कर देता है, अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार करने से मना कर देता है। ओके, तो अंग्रेजों को पता चलता है कि तेज सिंह नाम का एक व्यक्ति है, आपको याद है बागदेव, बागदेव और एक सिंहदेव, ये दोनों भाई थे ना, दोनों नागवंशी दरबार में थे। ओके, स्टार्टिंग में राजा ये बने, तो पहली शाखा की स्थापना बागदेव सिंह के द्वारा और दूसरी शाखा की स्थापना सिंहदेव। तो अभी हम लोगों ने जितना पढ़ा वो बागदेव के वंशज थे। अब ये जो तेज सिंह है ये सिंहदेव के वंशज हैं।
इनको राजा बनाया जाता है, ये अंग्रेजों के समर्थक है। इसी का विद्रोह मुकुंद सिंह के द्वारा किया जाता है। यही है घटवाल विद्रोह, हम लोग विद्रोह में पढ़ेंगे। ओके, तो फाइनली यही होता है कि तेज सिंह को जो है राजा बनाया जाता है और मुकुंद सिंह को बंदी बना लिया जाता है, इनको अपदस्थ कर लिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर दो तीन शाखा है, आपको पता होना चाहिए कि जो पहली शाखा है वो मुकुंद सिंह, ये बागदेव सिंह के वंशज हैं। दूसरी शाखा सिंहदेव के वंशज जो है तेज सिंह, और तीसरी ब्रह्मदेव नारायण सिंह। ब्रह्मदेव नारायण सिंह ये वही हैं जो पद्मा को अपनी राजधानी बनाते हैं। तो तीन शाखा यहाँ पर है। अब कैपिटल आपको याद होना चाहिए, तो कैपिटल जो है सीसिया और उर्दा, ये बागदेव सिंह बनाते हैं। फिर बादम, ये हेमंत सिंह, रामगढ़ दलेल सिंह, फिर इचाक तेज सिंह, तेज सिंह राजा बनता है ना मुकुंद सिंह के बाद, ये इचाक राजधानी बनाता है। और पद्मा ब्रह्मदेव नारायण सिंह, ओके, ये हो गया। रामगढ़ राज्य जो है बिहार राज्य भूमि सुधार अधिनियम धारा तीन छब्बीस एक उन्नीस सौ पचपन को, इसके तहत जो है रामगढ़ राज्य को भारत सरकार में मिला लिया जाता है, इसको खत्म कर दिया जाता है। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद हजारीबाग का एक राज्य बच गया है, छोटा सा राज्य है खड़गडीहा। खड़गडीहा अभी के अकॉर्डिंग आप कंपेयर करेंगे तो गिरिडीह का क्षेत्र इसमें आता है। इसके संस्थापक जो है हंसराज देव हैं, ये साउथ इंडिया से आए थे। नॉर्थ बिहार में इनका वैवाहिक संबंध था। ओके, बंदावत जाति के लोग इस क्षेत्र में रह रहे थे, इनको पराजित करके हजारीबाग पर इन्होंने अधिकार किया था। ओके, तो ये जो था ये खड़गडीहा था। तो कितना समय हुआ, ये मैंने लगातार बोला तब जाके डेढ़ घंटा में जो है, डेढ़ घंटा में ये कंप्लीट हुआ है। ये बहुत ही अच्छा कंटेंट है, कहीं भी मैंने कोई शॉर्टकट यूज नहीं किया है, काफी अच्छे से ये बताया गया है। आप इसको अच्छे से रिवाइज कीजिए। ये पीडीएफ जो आपने देखा अभी, ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम में दे दूंगा, और क्लासेस के संबंध में जो भी जानकारी होती है टेलीग्राम में दी जाती है, तो टेलीग्राम से आप क्लासेस के बारे में पता कर सकते हैं कब कौन सा क्लास हो रहा है। ठीक है, और बैच वन जो है टीचमेंट के लिए बैच वन जो है हर दिन टेस्ट होता है टॉपिक वाइज, उसका एक्सप्लेनेशन यूट्यूब में होता है। ठीक है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, सभी के लिए फ्री है। जो बैच टू है, बैच टू इसमें पंद्रह फुल टेस्ट है jharkhand gs का और फोर टॉपिक वाइज टेस्ट है फोर्टी फोर्टी क्वेश्चन का। ओके, इसके लिए एक सौ पंद्रह रुपए देने होते हैं। इसमें पीडीएफ और हर टेस्ट का Explanation Lecture है, तो ये अभी चल रहा है। लेकिन जितना मास्टर क्लास है सारा फ्री चल रहा है, यूट्यूब में चल रहा है। ओके, ये चीज है, तो आप इसको रिवाइज कीजिए। मुझे उम्मीद है ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। इसके बाद बाकी के जो लेक्चर्स हैं आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा, इसके लिए आप टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, मिलते हैं झारखंड के नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you for watching Jharkhand Pariksha.